और मैं आपको आज मैथ्स के कुछ क्वेश्चंस बताऊंगा जो कि पिछली बार एसआई मेंस में जिस तरह से क्वेश्चंस पूछे गए थे उसी के बेस पे यहाँ पे मैंने क्वेश्चंस लिया और कोशिश किया कि हर चैप्टर से एक क्वेश्चंस लेकर और जो अच्छे वाले क्वेश्चंस हैं उनका कॉन्सेप्ट आपको समझाऊँ। ठीक है, जहाँ पे फॉर्मूले की ज़रूरत होगी मैं फार्मूला आपको बता दूंगा ताकि आप इन दस दिनों में अच्छे तरीके से थोड़ा सा मैथ्स का नॉलेज आप रख पाओ। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन हमारे पास ये है कि x के power four plus one by x के पावर फोर बराबर सिक्सटी टू दिया गया, तो x के power six plus one by x के पावर सिक्स का मान क्या होगा। देखिए, अगर आपके पास इस तरह से क्वेश्चन आ जाए, अगर नॉर्मल क्वेश्चन आए तो आप आसानी से कर सकते हैं कि x square plus x plus one by x का जो कोई वैल्यू दिया गया टू के बराबर, अगर आपसे कोई स्क्वायर पूछे, क्यूब पूछे तो आप आसान तरीके से कर सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन थोड़ा सा हम यहाँ पे समझेंगे और x के power four plus one by x के पावर फोर इक्वल टू कितना दिया गया, सिक्सटी टू दिया गया। ठीक है, देखिए इसको करने के लिए मैं आपको सबसे अच्छा तरीका ये बताऊंगा, दोनों तरफ जो दो को जोड़ते हैं, अगर मैं दोनों तरफ दो को जोड़ूंगा तो कुछ कंडीशन हमारे पास इस तरह से हो जाएगा, यहाँ पर भी टू और राइट साइड में सिक्सटी फोर। ठीक है, अगर मैं इसको कहूँ कि x square plus one by x square का होल स्क्वायर कर सकते हैं ना, ए प्लस बी का होल स्क्वायर करेंगे तो ये आपका आ जाएगा। राइट साइड में हम कर सकते हैं कितना, चलो चौंसठ ही रखते हैं, इसको छेड़छाड़ नहीं करते हैं। अगर मैं स्क्वायर को हटाऊंगा उधर भेजेंगे तो वो रूट में हो जाएगा, यानी x square plus one by x square की वैल्यू कितनी हो जाएगी, इधर स्क्वायर जाएगा तो रूट हो जाएगा, अंडर रूट चौंसठ यानी कि आठ निकल जाएगा। ठीक है, अब आपसे क्वेश्चंस में पूछा क्या गया था, x के power six plus one by x के पावर सिक्स की वैल्यू बताइए कि क्या होगा। ठीक है, पूछा गया यही, तो हम इसका क्यूब कर लेते हैं, दोनों तरफ क्यूब करते हैं। जब दोनों तरफ हम क्यूब करेंगे तो कंडीशन कुछ क्या बन जाएगा हम ये देख लेते हैं। ध्यान, सॉरी यहाँ पे टू है ना, इसको मैं टू रखता हूँ। अगर मैं इसका क्यूब कर दूं, राइट साइड में भी क्यूब कर दें तो क्या होगा, ए प्लस बी का होल क्यूब। अब यहाँ पे आपको ए प्लस बी का होल क्यूब लगाना है, तो ये ए प्लस बी का होल क्यूब क्या होता है वो आपको याद रखना है। देखिए, a cube plus b cube plus three a b into a plus b, ये आपको याद रखना होगा। बस यहाँ पर हम वही लगाने वाले हैं, ए प्लस बी का होल क्यूब। ठीक है, ए क्यूब यानी अगर दो का स्क्वायर का क्यूब करते हैं तो एक्स के power six plus one by x के पावर सिक्स प्लस, मुझे करना होता तो इतना मैं करता ही नहीं, डायरेक्ट हम यहाँ पे निकाल सकते थे कि आठ होगा। ठीक है, चलिए फिलहाल आप समझिए ये एक्स के ए क्यूब हो गया, बी क्यूब हो गया, plus three a b, three a b, a b यानी कि दोनों खत्म हो जाएगा तो थ्री का सिर्फ थ्री, ए बी खत्म, into a plus b, a plus b का वैल्यू क्या आएगा, ए प्लस बी यानी कि आठ, तो यहाँ पे मैं आठ रख लेता हूँ। राइट साइड में आठ का क्यूब यानी पाँच सौ बारह, पाँच सौ बारह यहाँ पे करते हैं। X के power six plus one by x के पावर सिक्स की वैल्यू कितना हो जाएगा, पाँच सौ बारह में से चौबीस घटा देंगे तो देख सकते हैं पाँच सौ बारह में से चौबीस घटाते हैं तो हमारा राइट आंसर जो कि चार सौ अट्ठासी।
चार सौ अट्ठासी करेक्ट आंसर है। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि बात आपने समझ लिया होगा कैसे करते हैं। यहाँ पे आपको दो फार्मूले याद रखना है, दो फार्मूले नहीं सिर्फ एक ही फार्मूला है जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखिए, ए बी सी अकेले किसी कार्य को 20, 30 और 60 दिन में कर सकते हैं। ए 20 दिन में, बी 30 दिन में, जबकि सी उसी काम को 60 दिन में कर सकता है। तीनों का एलसीएम कितना हो जाएगा, 20 30 60 का एलसीएम कहेंगे आपका 60। ठीक है, टोटल यूनिट हम लोग को निकालना है, कितना काम करना है, 60 यूनिट। यानी अगर इफिशियंसी देखें तो 20 30 60, इसकी अगर डिवाइड करेंगे तो दो साठ एक कम साठ, ये इफिशियंसी हो गई। अब क्वेश्चन को समझिएगा कि ए अकेला कार्य करता है किंतु तीसरे दिन, प्रत्येक तीसरे दिन वह बी तथा सी की मदद से कार्य करता है, तो पूरा कार्य कितने दिन में पूरा होगा। देखिए बहुत अच्छा प्रश्न है, कैसे करेंगे। बात यहाँ पे तीन दिन की की जा रही है, पहले दिन की, दूसरे दिन की और तीसरे दिन की। जब पहले दिन की कार्य की जाती है तो ए अकेले करता है, दूसरे दिन भी ए अकेले ही करता है, लेकिन तीसरे दिन की बात जब की जाती है तो ए के मदद करने के लिए बी और सी भी आ जाते हैं। यही तो क्वेश्चन में कह रहा है। अब हम यहाँ पे समझते हैं, अगर ए अकेले करता है तो एक दिन में कितना यूनिट करेगा, तीन यूनिट। अगले दिन भी तीन यूनिट करेगा, लेकिन जब तीसरे दिन करेंगे तो तीनों मिलकर के करेंगे, तीन दो पाँच और एक छः यूनिट का काम होगा। यानी पहले दिन का तीन यूनिट, दूसरे दिन का तीन यूनिट और तीसरे दिन का छः यूनिट, टोटल मिलाकर देखें तो हम ये कह सकते हैं कि तीन दिन में यानी कि थ्री डेज में कितने काम हुआ, तो बारह यूनिट का काम हुआ। ठीक है, बारह यूनिट का। हमें करना कितना है, साठ यूनिट का काम करना है, यानी तीन दिन में बारह यूनिट को कितना गुना है, आप कहेंगे पाँच का गुना है। तो अगर यूनिट पाँच का गुना है तो हम समय भी पाँच का गुना कर लेते हैं, पंद्रह दिन में हमारा ये कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, पंद्रह दिन में साठ यूनिट का समय लगेगा करने में। तो ये हो गया इस प्रश्न का राइट आंसर, जो कि ऑप्शन हम सी को टिक करेंगे। और क्वेश्चंस पूछा गया ऑलरेडी, देख सकते हैं यहाँ पे सारे क्वेश्चन जो कि एग्जाम्स ओरिएंटेड है, कुछ भी एक्स्ट्रा हम फालतू चीज़ बात नहीं करेंगे, बस क्वेश्चंस को आप समझिए कि कैसे कैसे किया जाता है। ठीक है, और जो लोग हमारे साथ पेड ग्रुप में जुड़े हुए पेड क्लास लिए हैं मैथ का, वो यहाँ पे प्रैक्टिस कर सकते हैं, उनका जो भी चीज़ है यहाँ पे प्रैक्टिस हो जाएगी, अच्छे तरीके से आप प्रैक्टिस कर लीजिएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन को ट्राई करते हैं। अब देखिए नेक्स्ट प्रश्न क्या रहा है कि यदि एक समबाहु त्रिभुज के बाह्य वृत्त तथा अंतःवृत्त के क्षेत्रफलों का योग 770 सेंटीमीटर स्क्वायर है तो त्रिभुज का क्षेत्रफल बताइए। समबाहु त्रिभुज, तो समबाहु त्रिभुज क्या होता है, समबाहु त्रिभुज ये होता है, ठीक है, जिसकी तीनों भुजाएं आपस में बराबर होती है। और क्वेश्चंस में कह रहा है कि इसके अंतःवृत्त और इसके बाह्य वृत्त, ठीक है, ये हमारे पास है, इसके बाह्य वृत्त दोनों का योग दिया गया 770 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो हमें पूछा रहा है कि त्रिभुज का क्षेत्रफल बताइए कि क्या होगा। ठीक है, त्रिभुज का क्षेत्रफल पूछा रहा है। सबसे पहले हम यहाँ पे ये कर दें, आपको दो फॉर्मूले यहाँ पे ध्यान रखना है, एक तो अंतःवृत्त की त्रिज्या क्या होती है और एक बाह्य वृत्त की त्रिज्या क्या होती है। अंतःवृत्त की त्रिज्या का मतलब यहाँ पे हम देख सकते हैं ये अंतःवृत्त हो गया, यहाँ से लेकर के यहाँ तक त्रिज्या जिसकी स्मॉल are कर सकते हैं, ठीक है। और बाह्य वृत्त की त्रिज्या के लिए यहाँ पे हो जाएगा आप कैपिटल आर ले लीजिए, यहाँ से लेकर के यहाँ तक बाह्य वृत्त की त्रिज्या, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे समझते हैं जो कि हम कह सकते हैं स्मॉल are जो कि अंतःवृत्त की त्रिज्या क्या होता है, इसके लिए जो भुजा है उसका दो रूट थ्री, बस ये आपको याद रखना है। और कैपिटल आर यानी कि बाह्य वृत्त की बाह्य आ, जो वृत्त है, अंतर्वृत्त की त्रिज्या हम लोगों ने वो निकाला। बाह्य वृत्त की त्रिज्या क्या होगा, बाह्य वृत्त की त्रिज्या जस्ट ए बटा रूट तीन, ठीक है। अब इन्हीं दोनों का क्या कह रहा है कि जो वृत्त है उनका ये क्षेत्रफल दिया गया 770 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो देखिए ये सिर्फ और सिर्फ हमारा त्रिज्या था, इसके लिए त्रिज्या और ये कैपिटल बड़ा वाले के लिए त्रिज्या। तो हमें जब क्षेत्रफल करना होगा तो इसका यानी कि पाई आर स्क्वायर होता है, वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर. तो ध्यान से समझिएगा, हम ये करेंगे pi r square plus pi r square, ठीक है, बराबर में हमारे पास 770 दिया गया, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं। अब देखिए पाई और आर स्क्वायर की जगह पे कितना है, आर के जगह पे ए बटे टू रूट थ्री है, तो इसको स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा, ए स्क्वायर बटे चार गुने तीन। यहाँ तो कोई प्रॉब्लम नहीं, हम इसको डायरेक्ट बारह लिख देते हैं। चलिए बारह लिख देते हैं, ये बारह हो गया, प्लस में पाई गुने कैपिटल आर का मान रखेंगे तो ए स्क्वायर और इसका स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा, सिर्फ और सिर्फ तीन। ये बात आपको पता होगा ना कि जब तीन रूट तीन से अगर हम दो बार करते हैं, क्योंकि स्क्वायर कर रहे हैं तो सिर्फ और सिर्फ एक बार हो जाता है, ये पता है ना आपको कैसे होता है, वो मैं आपको ऑलरेडी समझा चुका हूँ। तो फिलहाल यहाँ पे देखिए क्या हो जाता है, बराबर में सात सौ सत्तर, ठीक है। अब आगे बढ़ सकते हैं, चलिए आगे अगर हम यहाँ पे बढ़े तो क्या कर सकते हैं, दोनों तरफ हम देखिए क्या निकाल सकते हैं, pi a square by three common कर सकते हैं। थ्री कॉमन करते तो यहाँ पे वन बाई फोर बचेगा, प्लस में वन बाई सिर्फ वन बचेगा, बराबर में हमारा सात सौ सत्तर, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। पाई के जगह पे बाईस बट्टे सात रख लेते हैं और ए स्क्वायर बाई थ्री कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए कितना हो जाएगा, चार एकम चार एक पाँच बटे चार, ठीक है, पाँच बटे चार सात सौ सत्तर कर लेते हैं। अब यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करते हैं, चलिए चलिए करते हैं, बाईस बटे सात गुने ए के power sorry a square by three गुने पाँच बटे चार बराबर में सात सौ सत्तर है, तो कटा लेते हैं। तो देखिए पाँच दूनी की दस, ये आपका ये कट जाएगा, ठीक है, सतहत्तर गुनी दस, और ग्यारह से इसको हटाते हैं, ग्यारह सतहत्तर ये कट जाएगा आपका सात बार में। अब तो कुछ कटने वाला नहीं है, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा। जब क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो क्या होगा कि ए स्क्वायर सिर्फ और सिर्फ आपका यहीं पर रहेगा, बाकी नीचे वाला जो उधर गुना होगा। यानी देखिए चार तीन बारह, बारह सत्ते चौरासी, चौरासी गुने सात, सात आपका यहाँ पे बचा हुआ है तो सात मैंने यहाँ पे छोड़ा। अब हमें इसके आगे गुणा करने की जरूरत नहीं है, अब ध्यान से समझिएगा। हमसे क्वेश्चंस में क्या पूछा गया कि त्रिभुज की त्रिज्या बताइए। जो त्रिभुज है वो क्या है, समबाहु त्रिभुज है। तो समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, आप कहेंगे रूट थ्री बाई फोर गुने साइड का स्क्वायर, यही तो होता है। और यहाँ पे आपने ए स्क्वायर ऑलरेडी निकाल लिया है तो कुछ करना है ही नहीं, अब बस वैल्यू को पुट कर देना है। कितना है, चौरासी गुने सात, तो चौरासी गुने सात, तो यहाँ पे देखिए चार से इसको हटाऊंगा तो इक्कीस चौका चौरासी हो जाएगा, और इक्कीस गुने सात करेंगे तो एक सौ और रूट तीन। अब आप मैच करके देखिए कि हमारा राइट आंसर आ रहा है कि नहीं आ रहा है। ऑप्शन हमारा बी बिल्कुल सही आंसर है। तो इसको आपको इसी तरह से करना पड़ेगा, लेकिन आप ये कब कर पाएंगे, जब आपको सबसे पहले तो ये वाला फॉर्मूला दोनों याद होगा तब। मैंने आपको बहुत पहले बताया कि मेंसुरेशन को आप तब तक नहीं कर पाएंगे जब तक आप उसको अच्छे तरीके से फिगर नहीं बना लेते, फिगर के साथ उसको समझ नहीं लेते उसमें क्या-क्या चीज़ें कही जा रही है। तो मेंसुरेशन को करने से पहले आपको सभी चीज़ों को ध्यान में रखना होता है कि अंतर्वृत्त की त्रिज्या क्या होती है, बाह्यवृत्त की त्रिज्या क्या होती है, फिगर में जो क्वेश्चंस पूछा जा रहा है उसका हम लोगों को निकालना क्या है, उसका फॉर्मूला क्या होता है, ये सभी चीज़ें ध्यान में रखना है। मेंसुरेशन मैंने आपको अच्छे तरीके से पढ़ाया, आप उसको देख सकते हैं, ठीक है। फिलहाल राइट आंसर आपका 147 इंटू रूट थ्री, ऑप्शन बी को टिक करेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन को ट्राई करते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए यहाँ पे हम लोग जो भी क्वेश्चंस ले रहे हैं बिल्कुल एग्जाम्स ओरिएंटेड है, कुछ भी एक्स्ट्रा हम चीज़ों के बारे में डिस्कस नहीं करेंगे जो कि आपका टाइम वेस्ट हो। बस आप हमारे साथ प्रैक्टिस करिए, कुछ क्वेश्चंस आपको हम दे देते हैं ताकि एग्जाम्स में आपको देखने को मिलेगा। अब देखिए फ्रेंड्स, नंबर सिस्टम से क्वेश्चंस लिया गया कि यदि x तथा y एक संख्या जो कि चौंतीस सात एक्स वाई दी है, ध्यान समझिएगा, चौंतीस दिया गया है, सात और एक्स और वाई है, ठीक है। एक्स और वाई एक संख्या है यहाँ पे के दो अंक इस प्रकार है, एक्स और वाई दो अंक इस संख्या के, टोटल ये संख्या था पांच अंकों की कोई संख्या है जिसमें दो अंक एक्स और वाई इस तरह से दिया गया कि संख्या पूर्णतः 80 से विभाजित हो जाती है, यानी पूर्णतः जो संख्या होगी ये यहाँ पे एक्स और वाई के ऐसी हमें दो संख्या ज्ञात करना है, कौन सी संख्या होंगी जो 80 से पूरी तरह से डिविजिबल हो, पूरी तरह से कट जाए। तो एक्स प्लस वाई का मान हमें बताना है, यानी दोनों का मान हमें जोड़ करके बताना होगा क्या होगा। अब आप ये समझिए कि जब 80 से कट रहा है तो हम ये कह सकते हैं कि 8 से भी कटेगा, 10 से भी कटेगा, ठीक है, यहाँ तो कोई प्रॉब्लम नहीं। जब 10 से कट रहा है तो डेफिनेटली कह सकते हैं कि लास्ट वाला जो अंक होगा वो डेफिनेटली 0 ही होगा, तो हम ये कह सकते हैं कि y की वैल्यू तो 0 निकल गई, ठीक है, यहाँ तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, अच्छे तरीके से समझिए। 10 से कटने का मतलब तभी कट सकता है, ये टोटल संख्या 10 से तभी कटेगा जब लास्ट में इसका 0 हो, यानी y की वैल्यू 0 हो गया, यहाँ तो कोई प्रॉब्लम नहीं। अब यहाँ पे समझिएगा, अब 8 से कटाना है, 8 से कटाना ये संख्या को, यहाँ पे x की वैल्यू हमें क्या रखना पड़ेगा, तो 8 से कटने का रूल क्या होता है कि लास्ट के 3 डिजिट, चाहे संख्या कितनी भी बड़ी हो, लास्ट का 3 डिजिट अगर कट जाता है तो हम कहेंगे कि वो 8 से कटेगा, ठीक है, पूरी संख्या 8 से कटेगा। तो हम लास्ट का 3 डिजिट उठाते हैं, कितना एक्स वाई था और एक्स के हमें निकालना था, और लेकिन वाई के जगह पे हमें पता चल गया है कि 0 होगा, क्योंकि लास्ट का हम लेकिन यहाँ पे पता कर लिया, 10 से कटने का मतलब कि लास्ट में 0 ही होगा, ठीक है। अब यहाँ से कोई दिक्कत नहीं। अब क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, इस प्रकार है कि संख्या 80 से पूरी तरह डिविजिबल है तो x प्लस वाई की वैल्यू ज्ञात करना है। हम सबसे पहले क्या करते हैं, x का 1 रखते हैं। अगर x के जगह पे 1 रखेंगे तो कितना बनेगा, अगर मैं x के जगह पे 1 रखता हूं तो 710 बनेगा, लेकिन ये 8 से कटेगा नहीं, कटेगा नहीं। अगर मैं x के जगह पे 2 रखता हूं तो 720 बनेगा, 720 यानी कि 8 से कटाएंगे तो नौ आठ बहत्तर, नब्बे बार में ये पूरी तरह से कट जाएगा। यानी हम ये कह सकते हैं कि x की वैल्यू जो होगी वो 2 बिल्कुल सही है, ठीक है। X की वैल्यू 2 हो गया और y की वैल्यू ऑलरेडी हम लोगों ने निकाल चुका है 0, तो दोनों का योग पूछा रहा था, 2 प्लस 0 बराबर 2 हो गया इस प्रश्न का राइट आंसर, जो कि ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर है, ठीक है, ए को टिक करेंगे। चलिए अगला प्रश्न देखिए, पाँच से विभाजित तीन क्रमागत प्राकृत संख्याओं का योग 225 है। ध्यान समझिएगा, तीन क्रमागत हैं संख्याएं, पाँच से विभाजित होने वाली जो तीन संख्याएं हैं क्रमागत हैं और उनका योग 225 है। तो हम लोगों ने क्या डिस्कस किया था कि जब भी कोई संख्या का योग दिया रहता है, आप अगर उस संख्या से डिवाइड कर देंगे, यानी जितने भी नंबर दी गई हैं उन सभी से अगर डिवाइड करते तो बीचों बीच की संख्या निकल जाती है। अगर क्वेश्चंस में तीन संख्या की बात की जा रही है और तीनों का योग 225 आ रहा है तो हम तीन से डिवाइड कर लेते हैं। तीन से डिवाइड करेंगे तो कितना होगा, देखिए सात सात इक्कीस, सात पच्चीस पंद्रह, यानी कि पचहत्तर जो संख्या है वो बीचों बीच की संख्या होगी, इसके पहले एक और इसके बाद का एक, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, बीचों बीच की संख्या हो गई। लेकिन क्वेश्चंस में ऑलरेडी गिवन है कि पाँच से विभाज्य तीन क्रमागत, पाँच से विभाज्य होने का मतलब कि पचहत्तर है तो इसके पहले सत्तर होगा और इसके बाद अस्सी होगा, तभी तो ये तीनों संख्या पाँच से कटेंगी, ठीक है। यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं, समझ में आ रहा है ना। मैंने जो टोटल संख्या का योग दिया गया था उसको मैंने जितने भी नंबर थे उसे डिवाइड कर लीजिए तो वो बीचों बीच की संख्या निकलती है, और बीचों बीच की संख्या जब पचहत्तर निकला, क्वेश्चंस में ऑलरेडी गिवन है कि क्वेश्चंस कह रहा है कि वो संख्या लगातार पाँच से विभाज्य है, यानी कि पाँच से विभाज्य है तो कहने का मतलब पचहत्तर है तो उसके पहले सत्तर होगा उसके बाद अस्सी होगा, तभी तो सभी पाँच से कटेगा। अब यहाँ पे क्वेश्चंस में पूछा गया था कि सबसे बड़ी संख्या बताइए, सबसे बड़ी संख्या अस्सी को टिक कर सकते हैं। ये क्वेश्चंस भी पूछा गया, मैं अपने तरफ से नहीं लाया हूँ, ठीक है। चलिए अब देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि वह सबसे बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जो 390, 495 और 300 को बिना किसी, बिना कोई शेषफल छोड़े विभाजित करती है। बड़ी से बड़ी संख्या बताना है, यानी कि हमें यहाँ पे एचसीएफ की बात करनी है। देखिए इस क्वेश्चन को कैसे करते हैं, 390 है, 495 है और एक 300 है, यही तीन संख्या है और हमें वो संख्या ज्ञात करना है जो इन तीनों को डिवाइड कर दे बिना किसी शेषफल को छोड़े, यानी कोई रिमाइंडर नहीं बचना चाहिए और ये पूरी तरह से कट जाए। बड़ी से बड़ी संख्या, तो बड़ी से बड़ी संख्या का मतलब कि हमें एचसीएफ को फाइंड आउट करना पड़ेगा। एचसीएफ निकालने का सबसे अच्छा तरीका क्या होता है, मैं आपको ऑलरेडी समझा चुका हूँ। एलसीएम और एचसीएफ जब चैप्टर मैंने पढ़ा है Paid COURSE में, तो आपको वहाँ पे समझ में आया होगा कैसे करते हैं। सबसे दो छोटी संख्या को देखिए, सबसे दो छोटी संख्या कौन सी है, तो आप कहेंगे कि 300 और 390, तो इनका अंतर कितना हो गया 90। तो मैंने आपको ये बताया कि एचसीएफ या तो अंतर होता है या फिर अगर एचसीएफ अंतर नहीं बनता है तो वहां पे एचसीएफ जो अंतर निकला उसी का फैक्टर होगा। अब यहाँ पे समझिएगा, एचसीएफ हमारा 90 निकल गया, तो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि सॉरी एचसीएफ 90 निकला, यानी अंतर हमारा 90 निकला, तो क्या ये एचसीएफ बन पाएगा, पहले चेक करते हैं। तो देखिए 390 भी नहीं कटेगा, 495 भी, 300 भी नहीं कटेगा, यानी कि 90 हमारा पॉसिबल नहीं है, 90 तो हो ही नहीं सकता, यानी एचसीएफ हमारा 90 नहीं बना। अब हम ऑप्शन देख लेते हैं कि ऑप्शन एक बार हमारे पास क्या क्या चीज़ दी गई है। 5 दिया गया, 15 दिया गया और 25 दिया गया और एक 35 दिया गया, ठीक है। अब मैंने आपको क्या बताया कि जो हमारा अंतर निकलता है, फिलहाल मैं आपको एचसीएफ नहीं लिखता हूँ, नहीं तो और वरना आप कंफ्यूज हो जाओगे कि एचसीएफ 90 कैसे हो गया।
अंतर निकला यहाँ पे, तो मैंने आपको बताया है कि जब अंतर निकालते हैं तो एचसीएफ हमारा या तो अंतर ही होगा, यानी यहाँ पे 90 निकला तो ये एचसीएफ बन जाता, लेकिन यहाँ पे एचसीबल, एचसीएफ पॉसिबल नहीं है। जब पॉसिबल नहीं होता है तो यहाँ पे इसका फैक्टर ही हमारा एचसीएफ बनेगा। अब इसका फैक्टर देखेंगे, फैक्टर में आपको देखिए, फैक्टर का मतलब ये हुआ कि जिस चीज़ से कटता है, एक से कटेगा, दो से कटेगा, तीन से कटेगा, चार से नहीं कटेगा, पाँच से कट सकता है, ठीक है, पाँच से कट जाएगा, हम्म, कोई दिक्कत, अठारह पच्चीस नब्बे, पाँच से कटेगा, छः से देख सकते हैं, छः, उसी तरह से आगे अगर हम बढ़ते चलेंगे तो चलो हम आगे तब जितना कटता है उसको एक बार समझा देते हैं। छः हो गया, बारह से कटेगा नहीं, हम्म, पंद्रह से, पंद्रह छक्का नब्बे, अट्ठारह पच्चीस नब्बे, और उसके बाद कह सकते हैं तीस ले सकते हैं, और पैंतालीस हो गया। नब्बे तो होगा नहीं, नब्बे इसका फैक्टर बनेगा नहीं, चलो हम इसको ले लेते हैं, नब्बे इसका फैक्टर इसके अंतर्गत आता था, लेकिन हमारा एचसीएफ नब्बे नहीं होगा, क्योंकि नब्बे से ये तीनों कटना चाहिए, तभी तो हम कह सकते हैं कि एचसीएफ होगा। एचसीएफ का मतलब क्या होता है कि हाईएस्ट कॉमन फैक्टर हो सभी में, तो नब्बे तो होगा नहीं। पैंतालीस की देखिए तो पैंतालीस अगर हमारा, पहले हम ये समझिए हम यहाँ पे कैसे आंसर को फाइंड आउट करेंगे, आंसर हमारा जो भी इसका एचसीएफ बनेगा वो ऑप्शंस में भी है, तो हम यहाँ पे कह सकते हैं सिर्फ और सिर्फ पंद्रह ही तो दिख रहा है, पंद्रह तो हम यहाँ पे राइट आंसर टिक कर सकते थे। अगर कोई और ऑप्शंस में होता, अगर मान लीजिए कि पंद्रह अट्ठारह होता तो हम यहाँ पे अट्ठारह को टिक करते, लेकिन ये देखते कटना चाहिए क्योंकि एचसीएफ हमारा आना चाहिए था। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे फिलहाल हमारा राइट आंसर पंद्रह हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। जो मैंने आपको बताया ध्यान रखिएगा कि दो संख्याओं का अंतर निकालेंगे, सबसे पहले जो अंतर आता है पहले वो चेक कर लेंगे कि हमारा अंतर ही एचसीएफ बन रहा है कि नहीं बन रहा है, क्योंकि कंडीशन यही होता है, या तो हमारा एचसीएफ ही अंतर होगा या फिर उनका फैक्टर हमारा एचसीएफ बनेगा। तो यहाँ पे पंद्रह हम देख सकते हैं कि पंद्रह हमारा मिल रहा है, इसके फैक्टर में भी है, और वो पंद्रह वही संख्या है जो तीनों को डिवाइड करेगा बिना कोई शेषफल छोड़े। बात समझ में आ गई। चलिए उम्मीद करते हैं कि सभी चीज़ कॉन्सेप्ट आपका क्लियर है। अब आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन ट्राई करते हैं। अब देखिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन हमने लिया है वो हमारा अर्थमेटिक प्रोग्रेशन यानी एपी से क्वेश्चन है। काफ़ी अच्छा प्रश्न है। श्रृंखला सात ग्यारह पंद्रह उन्नीस डॉट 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 में कौन सा पद एक सौ ग्यारहवा होगा। देखिए कौन सा पद एक सौ ग्यारहवा होगा, तो मैं आपको एक कहानी बताता हूँ। जब हम लोग पढ़ते थे टेंथ क्लास की बात है, जब हमसे क्वेश्चन सर पूछा करते थे, यानी कि जब पूछा जाता था कि बताइए कि कौन सा पद एक सौ ग्यारहवा होगा या फिर कौन सा पद ये होगा, तो मैं अक्सर बोल देता था कि मुझे क्या पता कौन सा पद होगा, आप निकालो। तो इस तरह से थोड़ा सा ये होता था वहाँ पे। तो अक्सर सर हमसे हम, हाँ, मतलब हमको डांट दिया करते थे कि यार तो हम तुमसे पूछ थोड़ी रहे, हम आप तो पूछ क्वेश्चन से बोला जा रहा है इस तरह से। ठीक है, देखिए कैसे करते हैं हम यहाँ पे ये समझेगा। सात ग्यारह पंद्रह पुरानी यादें थी, मैंने आपके साथ शेयर कर ली। अब तो वो चीज़ नहीं रहा कि सर से अब मिलना जाए और बात किया जाए। चलिए कुछ यादें हैं फिलहाल। देखिए क्वेश्चंस में ये कह रहा था कि सात ग्यारह पंद्रह उन्नीस डॉट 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 का कौन सा पद एक सौ ग्यारह है, यानी कि आगे की तरफ बढ़ रहे हैं हम तो लास्ट का जो टर्म्स आ रहा है वो कौन सा पद है, जैसे पहला पद हो गया, दूसरा, तीसरा, चौथा, तो यहाँ तक अब जब पहुंचेंगे तो वो कौन सा नंबर है जो एक सौ ग्यारह आ रहा है।
कितने नंबर पे 111 है ये हमें फाइंड आउट करना है। तो एपी का कॉन्सेप्ट आपको पता है, सबसे पहला जो टर्म्स होता है वो ए मान लेते हैं, यानी फर्स्ट टर्म सात हो गया। चेक कर लेते हैं, चेक करने की जरूरत भी नहीं है, क्वेश्चन में ऑलरेडी गिवन है कि ये समानांतर श्रेणी यानी श्रृंखला है, लेकिन समानांतर श्रेणी नहीं कहा गया तो चेक कर लीजिए एक बार। ग्यारह में से सात गया तो कितना आया चार, पंद्रह में से ग्यारह गया चार, उन्नीस में से पंद्रह गया चार, यानी सभी पदों के बीच का डिफरेंसेस बराबर है। तो हम कह सकते हैं ये डेफिनेटली हमारा अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में एपी में है। तो डी बराबर कितना हो गया, दो पदों के बीच का अंतर, तो D T two minus T one करेंगे, ग्यारह में से सात जाएगा तो चार, डी बराबर निकल गया। तो टी एन वाला फार्मूला पता है, टी एन क्या होता है, लास्ट का टर्म हम लोग टी एन कहते हैं, ये मैंने आपको सब चीज़ ऑलरेडी समझा चुका हूँ। टी एन बराबर A plus N minus one into D. देखिए जो भी फार्मूला आपको दी जा रही है, अब इसी दस दिन में आपको फार्मूले भी अच्छे तरीके से याद रखना है। टी एन बराबर एक सौ ग्यारह, ए बराबर हो गया सात, N minus one into D के जगह पे कितना रखेंगे चार, ठीक है। इसको घटाएंगे, एक सौ ग्यारह में से सात इधर जाएगा तो कहेंगे कि एक सौ चार, और इस चार को मैं यहाँ पे डिवाइड करता हूँ, बराबर में हमारा हो गया एन माइनस वन। तो कितना कहेंगे, छब्बीस चौका एक सौ चार, छब्बीस हो गया, एन को इधर जोड़ देंगे तो एन की वैल्यू हो गया सत्ताईस। यानी कि कहने का मतलब ये हुआ कि इस सीरीज को हम आगे की तरफ गिन रहे हैं, जैसे पहला पद, दूसरा पद, तीसरा पद, चौथा पद, पांचवा, छठवां, सातवां, ये सत्ताईसवें नंबर पे आपका एक सौ ग्यारह आएगा, सत्ताईसवां पद होगा एक सौ ग्यारह, जो हो कि हम देख सकते हैं ऑप्शंस में हमारा मैच कर रहा है, बिल्कुल सही, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। तो देख सकते हैं ये क्वेश्चंस भी पूछा गया, मैं आपको एक्स्ट्रा क्वेश्चंस कुछ नहीं करा रहा हूँ, जो एग्जाम्स में पूछे गए हैं वही सब क्वेश्चन आपके एग्जाम्स में डेफिनेटली पूछे जाएंगे, बस थोड़ा सा आपको नंबर इधर उधर होगा, लेकिन आप कॉन्सेप्ट को सीखिए, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न क्या है, देखिए ये इस क्वेश्चन में कुछ भी नहीं था, लेकिन ये भी पूछा गया आपका सीजीएल में पूछा गया है कि चीनी का कुछ मात्रा, चीनी की कुल मात्रा का पाँच प्रतिशत भाग बिक जाने पर पाँच के जी चीनी बचता है। यानी हम ये मानते हैं कि हमारे पास हंड्रेड प्रतिशत था कोई चीज़, कोई चीज़ नहीं, चीनी को मानते हैं, चीनी की बात की जा रही है। चीनी की कुल मात्रा का पाँच प्रतिशत बिक जाने पर, यानी कि पाँच प्रतिशत तो इसका बिक गया, पाँच प्रतिशत बिक गया तो अभी बचा कितना होगा, अभी बचा होगा नाइन्टी फाइव प्रतिशत। तो पंचानवे प्रतिशत जो चीनी है उसका कितना कह रहा है कि पाँच के जी है, जो पंचानवे प्रतिशत के जी बचा है वो कितने अमाउंट है, पाँच के जी का अमाउंट है। तो क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि चीनी की कुल मात्रा बताइए, तो चीनी की कुल मात्रा यानी हंड्रेड प्रतिशत की जो वैल्यू है वो पूछा जा रहा है, तो हमें नहीं पता, हम मान लेते हैं कि एक्स है, ठीक है, एक्स मान लेते हैं। तो आप ये बताइए कि कितना का गुना किया गया, तो आप कहेंगे कि उन्नीस का गुना है, ठीक है, उन्नीस का गुना है, तो हम भी यहाँ पे उन्नीस का गुना कर लेते हैं, ठीक है, उन्नीस का गुना यानी x का उन्नीस गुना का मतलब हम कह सकते हैं कि सौ के बराबर है, तो x बराबर सौ बटे उन्नीस, ठीक है, तो उन्नीस पे छः पंचानवे, पाँच सौ बटे उन्नीस, ये कर सकते हैं, पाँच सही पाँच बटे उन्नीस, ये हो गया इस प्रश्न का राइट आंसर, इतना केजी होगा करेक्ट आंसर, ठीक है फ्रेंड्स, ये हुआ हमारा राइट आंसर, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि अब तक तो आपको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, सारी चीज़ें आपको अच्छे तरीके से समझ में आ रही होगी। चलिए फिलहाल बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए नेक्स्ट जो प्रश्न है कि एक वस्तु पर चालीस प्रतिशत की छूट देने के बाद भी दुकानदार को पच्चीस प्रतिशत का लाभ होता है, अंकित मूल्य क्रय मूल्य से कितना प्रतिशत अधिक है। बहुत अच्छा प्रश्न है। देखिए यहाँ पे जो चीज़ें दी गई हैं हम पहले वो लिख लेते हैं। डिस्काउंट कितना दिया गया, डिस्काउंट परसेंट चालीस परसेंट की बात की जा रही है, ठीक है। और दुकानदार को प्रॉफिट कितना हो रहा है, प्रॉफिट परसेंट जो है वो पच्चीस परसेंट का हो रहा है, चलो ये भी मान लेते हैं। और हम ये मान लेते हैं कि कोई वस्तु हमने जो है उसको सौ रुपये में खरीदी थी, कॉस्ट प्राइस सौ रुपये थी, लेकिन मार्केट प्राइस हमें नहीं पता है कितना अधिक है, ये मान लेते हैं। तो मैंने आपको एक रिलेशन बताया था इन चारों चीज़ों में, वो क्या होता है, तो वो ये कुछ कंडीशन ये बनता है कि एम पी बटे सी पी बराबर, आ, चलो लिख लेते हैं हंड्रेड प्लस प्रॉफिट परसेंट और नीचे हम मान लेते हैं हंड्रेड माइनस डिस्काउंट परसेंट। ये मैंने आपको एक रिलेशन बताया था इन चार चीज़ों में। जब आपके पास कुछ इस तरह से हो, तीन चीज़ें दी गई हो, एक इनमें से कोई पूछा जाए तो आप यहाँ पे इस रिलेशन को लगा सकते हो। और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ट्रिक कह सकते हैं या फिर एक फार्मूला कह सकते हैं, कॉन्सेप्ट कह सकते हैं, जो आपको अच्छा लगे वो कहिए, जो भी इसका नाम अच्छा लगे आप दे सकते हो। अब यहाँ पे हम सभी चीज़ों को वैल्यू पुट करते हैं। एमपी हमें नहीं पता, मान लेते हैं कि एक्स है, सीपी हमने सौ रुपये में कोई वस्तु को खरीदा था, ठीक है, हंड्रेड प्लस प्रॉफिट परसेंट, तो प्रॉफिट कितना हो रहा है पच्चीस, यानी एक सौ पच्चीस ऊपर में कर लेते हैं, नीचे कितना है हंड्रेड माइनस डिस्काउंट, डिस्काउंट हो जा रहा है आपका सौ, ठीक है, सॉरी चालीस का डिस्काउंट तो सौ में से मैंने चालीस घटा दिया साठ। अब इसको कटाते हैं, इसको घटाएंगे तो कितना बीस तीस साठ, बीस पच्चीस सौ, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो थ्री एक्स की वैल्यू कितना हो जाएगा छः सौ पच्चीस, यानी एक्स की वैल्यू आप कहेंगे कि छः सौ पच्चीस बटे तीन, और छः सौ पच्चीस बटे तीन का मतलब दो छ, हाँ, दो छः, दो तेज छः होता है, तो दो सौ आठ यहाँ पे हो जाएगा, लगभग दो सौ आठ दशमलव दो तीन तीन तीन, ठीक है। तो x की वैल्यू दो सौ आठ दशमलव तीन तीन, ये हमारा निकल गया कि अंकित मूल्य इतना था। लेकिन क्वेश्चंस में आपसे पूछा है कि कितना प्रतिशत अधिक है, तो यहाँ पे ध्यान से समझिएगा, अगर हम लोगों ने क्रय मूल्य यानी कि कॉस्ट प्राइस हंड्रेड लिया है, मार्केट प्राइस हमारा दो सौ आठ आ रहा है, तो प्रतिशत में बताना है कितना अधिक है, तो घटा लीजिए। वैसे भी आप डायरेक्ट आंसर देखकर कर, टिक कर सकते हो कि दो सौ आठ में से एक सौ घटाएंगे तो हमारा एक सौ आठ आएगा, एक सौ आठ पॉइंट तीन तीन आएगा, तो राइट आंसर देख सकते हैं ऑप्शन हमारा डी। प्रतिशत की बात की जा रही है, चलो मैं आपको घटा देता हूँ एक बार, आप लोग को बिल्कुल भी कोई कमी नहीं रहनी चाहिए। सौ हो गया, और आपको पता है कि जब हम लोग प्रतिशत की बात करते हैं तो नीचे हम लोग यहाँ पे सौ सी पी रखते हैं और हंड्रेड हमारा ये हो गया, ठीक है, यानी कि जो पहले का वैल्यू है उसको हम लोग नीचे रखते हैं। यहाँ पे देखिए ये कट गया, प्रतिशत निकल जाएगा आपका एक सौ आठ दशमलव तीन तीन प्रतिशत। ये हो गया इस प्रश्न का राइट आंसर। ज़्यादा कुछ करना नहीं था, यहीं पे राइट आंसर टिक करके निकल सकते थे। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए नेक्स्ट जो प्रश्न है वो काफ़ी अच्छा प्रश्न है। चक्रवृद्धि ब्याज से संबंधित प्रश्न दिया गया कि महेश एक लाख साठ हज़ार रुपये वार्षिक वेतन पर विक्रय प्रतिनिधि के रूप में आ, काम करना शुरू करता है। यदि उसके वेतन में हर वर्ष पंद्रह प्रतिशत की वृद्धि होती है तो बताइए कि उसके कंपनी के लिए कितने वर्षों तक काम किया था जब उसका वार्षिक वेतन दो लाख उनासी हज़ार आठ सौ इकतालीस रुपया हो गया। हो गया का मतलब क्या होता है, वो मिश्रधन की बात की जाती है। हो गया का मतलब मिश्रधन की बात की जाती है, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे हम आगे की तरफ बढ़ते हैं और यहाँ पे इसको सॉल्व करते हैं। कैसे करेंगे, तो मैंने आपको क्या बताया, जब आपने हमारा सीआई वाला चैप्टर पढ़ा होगा तो पंद्रह प्रतिशत को हम तोड़ते हैं, पंद्रह प्रतिशत यानी पंद्रह बटे सौ, तीन पचे पंद्रह और बीस तेईस सौ, कहने का मतलब तेईस बटे बीस, ठीक है, ये आपका मूलधन। तो इसमें हम लोग तीन प्रतिशत प्रतिवर्ष की दर पे ब्याज बढ़ेगा तो मिश्रधन हमारा हो जाएगा तेईस और ये आपका मूलधन हो गया, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अब हमारा क्वेश्चन में कह रहा था कि क्या है, एक लाख साठ हज़ार रुपये उतना था और ये कितना हो जा रहा है, दो लाख उनासी हज़ार आठ सौ इकतालीस रुपया हो जाता है, यानी कि मिश्रधन बन जाता है, ठीक है, मिश्रधन है। एक लाख साठ हज़ार रुपये मैंने लगाया हुआ था काम में, यानी कि वो इतना रुपये के प्रतिनिधि के रूप में काम करना शुरू करता है। और बात यहाँ पे की जा रही कितने वर्ष काम किया होगा, तो हमें नहीं पता है, तेईस बटे बीस का हम लोग एन मान लेते हैं, ठीक है, कितने वर्ष काम किया होगा हम यहाँ पे कुछ नहीं जानते हैं। देखिए वो हमारा जो फार्मूला लग रहा है वो कौन सा फार्मूला है, जो आपने पढ़ा है ए बराबर P into one plus R by hundred का एन पढ़ा है, बस वही फार्मूले को मैं वहाँ पे लगा रहा हूँ, कुछ ज़्यादा कुछ नहीं कर रहा हूँ। देखिए कैसे करते हैं, डरना नहीं है, इतना कैलकुलेशन देख करके डरना बिल्कुल भी नहीं है। कैसे करते हैं मैं आपको वो समझा देता हूँ। नीचे ला देंगे तो कितना हो जाएगा एक लाख साठ हज़ार, ठीक है, बराबर में तेईस बटे बीस के पावर में एन। अब आप ये समझिएगा, यहाँ पे आप देख रहे हैं कि दो के पावर, अगर मैं दो का कितना गुना करूं तो सोलह हो जाएगा, अगर दो के पावर में चार कर लूँ तो हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा। ठीक उसी तरह से अगर मैं बीस के पावर दो कर लूँ, चार कर लूँ तो आप कहेंगे दो चौका सोलह और चार जीरो बैठ जाएगा। यानी कहने का मतलब कि 20 के पावर फोर है तो 23 के पावर भी फोर होगा। 23 के पावर फोर अगर हम करेंगे तो लास्ट में एक आना चाहिए ना यूनिट डिजिट, तो वो भी चेक कर लीजिए, तेईस गुने तेईस है, ठीक है, यानी कि तीन तीन का पहले चेक कर लेते हैं, सॉरी पावर में फोर है ना, तो हम ये ले लेते हैं कि तीन के पावर फोर ले लेते हैं। तो तीन के पावर फोर का मतलब तीन गुने तीन गुने तीन गुने तीन, चलिए चेक करके देख लीजिए, तीन तीन नौ, नौ तीन नौ, नौ इक्यासी, इक्यासी यानी कि लास्ट में वन आएगा। तो कहने का मतलब ये हुआ कि अगर हम तेईस बटे बीस, ये जो हम देख रहे हैं वो तेईस बटे बीस के पावर फोर है, यानी कि आधार सेम पावर पावर आधार सेम है तो पावर भी आपका बराबर है, एन बराबर चार। चार साल उसने काम किया होगा। यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, चार वर्ष उसने काम किया होगा, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आ रही होगी। गर्मी बहुत ज़्यादा है यार, मैं आपको क्या बताऊँ। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन भी हमारा चक्रवृद्धि ब्याज पे डिपेंड क्वेश्चन है। क्या कह रहा है कि बारह हज़ार पर बीस प्रतिशत प्रति वर्ष की दर पर नौ माह का चक्रवृद्धि ब्याज तिमाही आधार पर ब्याज को चक्रवृद्धि किए जाने पर कितना होगा, ठीक है। क्वेश्चन आपसे पूछा कि चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा अगर तिमाही की बात की जा रही है। तो मैंने आपको पढ़ाया था कि छमाही हो तिमाही हो तो कैसे करते हैं। तो देखिए जब बात यहाँ पे तिमाही की की जाती है तो हम सबसे पहले ये माइंड में देख लेते हैं, तिमाही यानी कि बारह करने के लिए कितना काम करना होगा, तीन चौका बारह, यानी कि हमें चार से काम करना पड़ेगा। तिमाही है तो चार से काम करना पड़ेगा, बस आपको यही करना है। छमाही का है तो बारह करने के लिए दो से गुना करना पड़ेगा, तो बस हमें दो से काम करना है। ठीक उस तरह से तिमाही कह रहा था बारह करने के लिए चार से काम करना पड़ेगा, ये आप समझिए। तो क्वेश्चंस में मैंने आपको ऑलरेडी बताया था कि अगर समय की बात करते हैं तो समय में हम लोग क्या करते हैं, चार से यहाँ पे गुना करेंगे, ठीक है, और दर में क्या करते हैं, दर में हम लोग चार से भाग करेंगे। बस यही बस दो चीज आपको ध्यान में रखना होता है, छमाही और तिमाही में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
क्वेश्चंस में हमारा क्या कह रहा है कि 20 प्रतिशत, जब 20 प्रतिशत तो मैंने आपको बताया कि रेट को आप चार से डिवाइड कर लीजिए, यहाँ पे आपका पाँच प्रतिशत आ जाएगा। और समय की जब बात कर रहे हैं तो समय नौ माह दिया गया, तो नौ माह गुने चार करेंगे तो नौ चौका छत्तीस माह, छत्तीस माह बराबर क्या हो जाएगा, आप कहेंगे कि तीन साल। बस काम खत्म। अब सब चीज आसानी से निकाल सकते हैं। तीन साल पाँच प्रतिशत। क्वेश्चंस में हमें चक्रवृद्धि ब्याज निकालना है, तो ध्यान से समझिएगा कैसे फाइंड आउट करते हैं, डरना बिल्कुल नहीं, आपको फॉर्मूला लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बस समझिएगा। पाँच प्रतिशत को मैं कैसे करूंगा, पाँच बटे सौ यानी कि एक बटे बीस, एक बटे बीस का मतलब बीस रुपया मूलधन है तो एक पर एक रुपया ब्याज होगा, तो इक्कीस बटे बीस ये हमारा इक्कीस मूलधन और बीस रुपया हमारा मूलधन हो गया, ठीक है, इक्कीस रुपया सॉरी मिश्रधन, तो नीचे हमारा मूलधन हो गया। अब यहाँ पे समझते हैं टोटल क्या कह रहा है कि बारह हज़ार रुपये, चलो बारह हज़ार रुपये है और क्या करते हैं बारह हज़ार, पहले हम यहाँ पे क्या निकाल रहे हैं, मिश्रधन निकाल रहे हैं, तो बारह हज़ार रुपये ए निकाल लेते हैं। चलो ए बराबर बारह हज़ार रुपये हो गया, इक्कीस बटे बीस, कितने वर्ष की बात की जा रही है तो तीन वर्ष के लिए हम यहाँ पे तीन बार काम कर लेते हैं, इक्कीस बटे बीस, इक्कीस बटे बीस और इक्कीस बटे बीस, तीन जीरो से तीन जीरो खत्म। देखिए कैसे कैसे गुना किया था, बस ये समझेगा, दो चौ दो दूना चार, चार तीन बारह, ये खत्म हो गया। इक्कीस का तीन बार गुना करते तो अब तक तो आपको पता चल ही गया होगा, इतना बार आप मैथ बनाए हो यार, बानवे इकसठ याद रखना है, बानवे इकसठ, मैंने क्या लिख दे रहा हूँ यार, बानवे इकसठ, ठीक है, बानवे इकसठ गुने तीन कर लेते हैं, नीचे हमारा दो है। देखिए गुना और भाग में थोड़ा सा आपको समझना पड़ता है, अगर हम यहाँ पे देखिए दो से है तो गुना करके दो से डिवाइड भी करना पड़ेगा, लेकिन अगर मैं दोनों तरफ पाँच से गुना कर दूं तो सिर्फ मुझे एक ही काम करना पड़ेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि नीचे हमारा दस हो जाएगा तो हम वो समझ सकते हैं कि एक अंक के बाद पॉइंट बैठ जाएगा, ठीक है। तो ऊपर हम क्या कर सकते हैं, बानवे इकसठ गुने पंद्रह। अब यहाँ पे गुना करने के मैं नहीं कहूँगा, बस थोड़ा सा मेरा बात को समझिएगा मैं क्या कर रहा हूँ। कितना हो जाएगा, अगर गुना करने नहीं है, गुना करना बिल्कुल भी नहीं है यार, मैं गुना करने के लिए नहीं कहूँगा, यानी कि अगर मैं गुना करता हूं तो लास्ट का यूनिट डिजिट कितना आएगा, पाँच आएगा, यूनिट डिजिट पाँच आएगा और लास्ट में यहाँ पे पॉइंट बैठेगा। बात को समझ रहे हैं ना, यानी कि लास्ट का जो भी मैं बानवे इकसठ गुने पंद्रह करूंगा तो यूनिट डिजिट हमारा लास्ट का जो गुना करने के बाद पाँच आएगा और नीचे हमारा पॉइंट बैठ जाएगा एक। ये हमारा क्या निकला, मिश्रधन निकला। लेकिन हमें क्या निकालना था क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग, हमें चक्रवृद्धि ब्याज सीआई निकालना। तो सीआई बराबर क्या होता है, मिश्रधन माइनस मूलधन, ये तो आपने पढ़ा ही है, कोई दिक्कत नहीं। मिश्रधन हमारा जो भी आएगा तो लास्ट में यूनिट डिजिट पाँच आएगा, ये बात समझिएगा, पाँच आएगा, पॉइंट पाँच। और हमें घटाना कितना है, हमें घटाना पड़ेगा इसका हाँ मूलधन, मूलधन यानी बारह हज़ार घटाना पड़ेगा। तो आप ये समझिए कि मैं अगर लास्ट में घटाऊंगा तो डेफिनेटली कहेंगे कि लास्ट का यूनिट डिजिट भी हमारा पाँच ही आएगा, ये आएगा कुछ इस तरह से। तो ऑप्शंस देख लीजिए, बिल्कुल ऑप्शंस आपका एक ही दिया गया, ऑप्शन बी है कि नहीं। कुछ करना था, बिल्कुल नहीं करना था। यानी कि अगर मिश्रधन में से मैं मूलधन घटाऊंगा तो लास्ट में हमारा पॉइंट पाँच ही आएगा, जो कि ऑप्शन हम देख सकते हैं सिर्फ और सिर्फ एक ही ऑप्शन है, ऑप्शन बी। तो राइट आंसर टिक कर सकते हैं, इतना गुना करने की जरूरत आपको नहीं पड़ेगी।
अब ध्यान से समझिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि एक रेलगाड़ी जो कि 60 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चल रही है, एक निश्चित दूरी को तय करने में 15 घंटे का समय लगती है। यानी निश्चित दूरी, दूरी बराबर क्या हो जाएगा, चाल गुने समय। चाल कितना है, 60 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से चल रही है, 15 किलोमीटर, 15 घंटे में कवर करेगी, यानी कि ये इसका टोटल डिस्टेंस हो गया। हमें गुना करना नहीं है, बस इतना समझिए, गुना नहीं करना है। आगे कह रहा है कि यदि वह वही दूरी को 12 घंटे में तय करना चाहे, अब यानी कि हमें क्या करना है, 12 घंटे में इसी को कवर कराना है, तो स्पीड पूछा रहा था, स्पीड बराबर क्या हो जाएगा, स्पीड बराबर चाल बराबर दूरी बटे समय। तो दूरी हमारा निकल गया था 60 गुने 15 टोटल डिस्टेंस, और हमें कवर कराना है 12 घंटे में, तो 12 25 60 यानी 15 25 75 किलोमीटर प्रति घंटा। ठीक है, ये हो गया इस प्रश्न का राइट आंसर, जो कि देख सकते हैं ऑप्शंस मैच कर रहा होगा ऑप्शन सी। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दो रेलगाड़ियों की चाल जो है वो छः अनुपात सात है, जो कि स्पीड की यानी एस वन और एस टू की स्पीड कितना दिया गया, छः अनुपात सात। आगे समझते हैं, यदि दूसरी रेलगाड़ी यानी टी टू की बात की जा रही है, ध्यान से समझिएगा, टी टू जो दूसरा ट्रेन है उसकी बात की जा रही है। दूसरी रेलगाड़ी चार घंटे में तीन सौ चौंसठ किलोमीटर चले, यानी चार घंटे में तीन सौ चौंसठ किलोमीटर चले तो स्पीड क्या होगा, तो स्पीड बराबर हम कह सकते हैं क्या होता है, दूरी बटे चाल बराबर दूरी बटे समय, तीन सौ चौंसठ बटे चार, तीन सौ चौंसठ बटे चार यानी कि नौ और एक यानी इक्यानवे किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से चल रहा था कौन, दूसरी ट्रेन। तो दूसरी ट्रेन यानी कि सात का जो अनुपात है वो कितने के बराबर है, इक्यानवे के बराबर है। तो कितना का गुना है, तेरह का गुना। तो यहाँ पर भी हम तेरह का गुना कर लेते हैं, तेरह का गुना करेंगे तो तेरह छक्के कितना होता है, अठहत्तर। यानी जो पहला ट्रेन होगा उसकी स्पीड कितनी होगी, अठहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा, ऑप्शन सी। देखिए क्वेश्चन पूछा गया, मैं अपने तरफ से कुछ क्वेश्चन नहीं ला रहा हूँ, सभी क्वेश्चन एग्जाम्स में पूछे गए। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन को ट्राई करते हैं, क्या क्वेश्चन क्या रहा है। अगला प्रश्न ये कि एक पिता की आयु अपने आ, अब एक पिता की आयु पांच वर्ष पहले उसके पुत्र की आयु से पांच गुनी थी। चलिए बहुत अच्छा प्रश्न है, ध्यान समझिएगा। एक तो कह रहा है कि एक फादर है और एक आ, उसके सन है, ठीक है, इसका पुत्र हो गया। पांच वर्ष पहले की बात की तो मैं पांच वर्ष पहले क्या करता हूं कि उसका जो अनुपात है वो अपने पुत्र के पांच गुना है, कौन, पिता हुआ। ठीक है, आगे प्रश्न कह रहा है कि दो वर्ष बाद, यानी कि दो वर्ष बाद ऊपर की तरफ बढ़ जाते हैं, दो वर्ष आगे की तरफ जा रहे हैं, तो कह रहा है कि तीन गुना हो जाता है, कौन, पिता ही तो तीन गुना होगा। ये हो गया। सबसे पहले मैं आपको क्या बताऊं, सबसे पहले ये देखते हैं कि दोनों रेशियो इक्वल है कि नहीं है। यहाँ पे इसका अंतर दो हो रहा है, इसका अंतर चार है, यानी कि इक्वल करना पड़ेगा। तो इसमें कितना का अंतर, दो का अंतर, ऊपर गुना कर लेंगे, ऊपर में जितना का अंतर होगा नीचे गुना कर लेंगे, पांच और एक का अंतर चार से गुना कर लेंगे नीचे। अब ये समझिएगा, इसको करेंगे तो कितना हो जाएगा, दस अनुपात दो, और ये हो जाएगा बारह अनुपात चार। अब यहाँ पे देख लीजिए दोनों का इक्वल हो रहा है, इसका अंतर भी आठ, इसका अंतर भी आठ। जब ये हो जाए तो हम यहाँ पे यूनिट देखते हैं, इस दोनों का यूनिट कितना है, दो यूनिट का अंतर, ठीक है, दो यूनिट का कितने साल के बराबर, पांच साल पहले और दो साल बाद का, तो यानी दोनों को जोड़ेंगे तो कितना होगा, सात साल। तो मैंने सात साल रखा, तो वन यूनिट बराबर seven by two, seven by two निकल गया। क्वेश्चन में हमसे पूछा गया कि उनकी वर्तमान आयु का अनुपात ध्यान करना है। तो सबसे पहले अगर हम देखें तो इनकी वर्ष कितना हो जा रहा है, पांच साल पहले, तो यहाँ पे गुना करेंगे तो फादर और सन का जो रेशियो बनेगा वो कितना होगा, देखिए इसको गुना करेंगे तो पाँच दूनी के दस, सात पच्चीस पैंतीस वर्ष पिता हो जाएंगे और दो से दो खत्म होगा तो सात वर्ष का पुत्र होगा। लेकिन ये कब का है? ये पाँच वर्ष पहले का है, लेकिन हमें तो वर्तमान में जाना है, यानी पाँच पाँच वर्ष जोड़ देते हैं, पाँच वर्ष इसको भी जोड़ देते हैं, पाँच वर्ष इसको भी जोड़ देते हैं, तो कितना हो जाएगा चालीस अनुपात बारह, चार से कट जाएगा, चार तेईस बारह, दस चौका चालीस, यानी दस अनुपात तीन बिल्कुल सही आंसर है। देखिए ऑप्शन डी मिल रहा है। क्वेश्चन आपका टीयर वन में पूछा गया। तो देखिए फ्रेंड्स, आज की इस क्लास में मैंने बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस आपको बताए हैं जो एग्जाम्स ओरिएंटेड है, और अगर आपको ये टाइप समझ में आ गई होगी सभी टाइप्स तो आप आसान तरीके से कर सकते हो, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा, तीन के पावर पचास, चार के पावर चालीस, पाँच के पावर तीस और छः के पावर बीस में सबसे बड़ी संख्या कौन सी है। इस टाइप के क्वेश्चन को कैसे करते हैं, चलिए मैं आपको अच्छे तरीके से समझाने की कोशिश करूंगा। तीन के पावर पचास लिखा गया, चार के पावर चालीस है और पाँच के पावर तीस है और उसके बाद छः के पावर बीस है, और हमें बताना है कि इसमें सबसे बड़ी संख्या क्या होगी, ठीक है। ध्यान से समझेगा। चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, जब भी इस टाइप का क्वेश्चन आपको दिखे तो सबसे पहले हमें पावर को बराबर करना होता है, ठीक है फ्रेंड्स, पावर को हमें बराबर करना होता है, यानी कि पावर सभी को इक्वल करेंगे। तो अगर मैं आपसे बोलूँ कि इन सभी को पावर इक्वल करने के लिए आप क्या कर सकते हैं, तो आप ये कहेंगे कि पावर में आप सभी को इक्वल करने के लिए, सॉरी, तीन के पावर पचास है तो तीन के पावर पाँच लिख करके इसके पावर में हम दस कर सकते हैं, कुछ इस तरह से, ठीक है। ठीक उसी तरह से चार के पावर चार लिख करके पावर में हम दस कर सकते हैं। उसी तरह से यहाँ पे अगर हम बात करें तो तीन के पावर दस ये हो जाएगा इस तरह से, और छः के पावर दो करके इसका होल पावर हम दस कर लेंगे। अब आप यहाँ पे देखिए सभी के पावर में दस हो गया, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं, यानी तीन के पावर पाँच का मतलब कितना होगा, दो सौ तैंतालीस के पावर आपका ये दस हो गया, ठीक है। इसके बाद अगर हम देखें तो चार के पावर चार का मतलब कितना होता है, चार चौका सोलह, सोलह चौका चौंसठ और चौंसठ चौका दो सौ छप्पन, यानी दो सौ छप्पन के पावर दस हो गया। ठीक उसी तरह से पाँच के पावर तीन का मतलब एक सौ पच्चीस के पावर दस, और लास्ट में कह सकते हैं छः छक्के छत्तीस, छत्तीस के पावर दस। अब हम यहाँ से क्लियरली कह सकते हैं कि जिस संख्या के पावर सबसे ज़्यादा होगा, यानी जिस संख्या का पावर, यानी जो आधार सबसे ज़्यादा उसके पावर अगर हम सब जो होगा वो सबसे ज़्यादा होगा, तो हम यहाँ पे आसानी से कह सकते हैं कि दो सौ छप्पन के पावर दस का मतलब ये संख्या सबसे ज़्यादा बड़ी होगी, ठीक है। तो ये संख्या किसके लिए था, ये संख्या जो था इसके लिए था, यानी कि चार के पावर जो चालीस है ये सभी में सबसे बड़ी है, और सबसे छोटी कौन सी होगी, तो जिसका आधार सबसे छोटा दिख रहा है तो वो सबसे छोटा होगा, यानी कि सबसे छोटा आपका ये हो गया, सबसे छोटा ये हो गया और सबसे बड़ा आपका ये था, ठीक है। तो फ्रेंड्स उम्मीद करते हैं कि आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। जब भी अलग-अलग पावर में आपको दिखे तो पावर आपको इक्वल कर लेना है। बस पावर इक्वल करने के बाद जिसके आधार जो सबसे बड़ा होगा वो सबसे बड़ा है, जिसका आधार सबसे छोटा होगा वो सबसे छोटा है। क्लियर, बात समझ में आ गई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ट्राई करते हैं। और अगला प्रश्न देखिए फ्रेंड्स क्या कह रहा है। अब देखिए फ्रेंड्स बात करते हैं सेकंड क्वेश्चन की। सेकंड क्वेश्चन ये कह रहा है कि दो वर्ष के लिए पाँच प्रतिशत की दर से एक निश्चित राशि पर साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज के बीच का अंतर चालीस रुपया, तो मूल राशि बताइए। इस टाइप का क्वेश्चन पिछली बार भी पूछा गया था प्री एग्जाम्स में। तो कैसे करते हैं, बस इसके लिए एक छोटा सा फॉर्मूला होता है फ्रेंड्स। डिफरेंसेस बराबर हम लिखते हैं पी यानी कि मूलधन और आर जो रेट है उसका बटे में हंड्रेड उसका स्क्वायर, यानी जब दो वर्ष की बात की जाए तो स्क्वायर लिख लीजिए। ये बस फॉर्मूला लगाइए, आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा। डी का मतलब डिफरेंसेस कितना दिया गया, दोनों के बीच का अंतर चालीस है, मैं यहाँ पे चालीस रख लेता हूँ। हमें पी निकालना है, रेट कितना है पाँच परसेंट, यहाँ पे पाँच और इसका स्क्वायर कर लीजिए, यानी बीस पच्चीस सौ और चालीस बराबर कितना हो जाएगा पी गुने एक बटा चार सौ, ठीक है, चार सौ हो जाएगा क्योंकि स्क्वायर है तो बीस का स्क्वायर चार सौ, गुना करेंगे तो पी यानी कि चार चौका सोलह, सोलह पे तीन जीरो, राइट आंसर कितना हो गया सोलह हजार, जो कि राइट आंसर हम ऑप्शन ए को टिक कर सकते हैं। तो बहुत अच्छा प्रश्न है, इसको ध्यान रखिएगा। दो वर्ष के लिए ध्यान रखना है, दो वर्ष के लिए होता है, तीन वर्ष के लिए अलग फार्मूला होता है जो कि हम लोग नेक्स्ट वीडियो में यानी कि अलग वीडियो जब आएगी उसमें हम डिस्कस करेंगे। फिलहाल आपको ये समझना है कि क्या होता है। फिर छोटा सा अगर फार्मूला बता दूंगा, अगर तीन वर्ष के लिए, जब तीन वर्ष रहे तो हम क्या करते हैं, तीन वर्ष के लिए फार्मूला होता है डी बराबर यानी डिफरेंसेस बराबर पी इंटू आर अपॉन में हंड्रेड का स्क्वायर और तीन सौ प्लस आर बटे में हंड्रेड, ये होता है तीन सौ के लिए, ठीक है, सॉरी तीन वर्ष के लिए। जिस तरह से आपने क्वेश्चंस में यहाँ पे मेंशन किया गया था दो वर्ष के लिए तो ये फार्मूला होता है, लेकिन तीन वर्ष की जब बात की जाती है तो ये फार्मूला होता है, बस आपको इसको याद रखिएगा, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ट्राई करते हैं, लेकिन उससे पहले इसको साफ कर लेते हैं। ध्यान दीजिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है। अगला प्रश्न है कि अपर्णा ने एक वस्तु का अंकित मूल्य क्रय मूल्य से पचास प्रतिशत ऊपर तक परिवर्तित किया। ध्यान से समझेंगे। अपर्णा ने क्या किया कि क्रय मूल्य मानते हैं कि उसका सौ रुपया था, ठीक है, क्रय मूल्य सौ रुपया था, लेकिन वो मार्केट प्राइस जो अंकित करती है वो पचास प्रतिशत बढ़ा करके यानी डेढ़ सौ अंकित कर देती है, ठीक है, पचास प्रतिशत ऊपर तक परिवर्तित किया। लगभग दस प्रतिशत लाभ कमाने के लिए कितनी छूट देनी चाहिए, यानी कि प्रॉफिट परसेंट उसको कितना कमाना है, दस प्रतिशत का, ठीक है। तो डिस्काउंट प्रतिशत हमें बताने क्या होगा। मैंने आपको बताया था इन चारों में एक रिलेशन होता है, वो रिलेशन क्या है आपको ऑलरेडी पता होगा, सीपी बटा में एमपी और राइट साइड में हम कर सकते हैं डिस्काउंट परसेंट और नीचे हमारा प्रॉफिट परसेंट। ध्यान दीजिएगा डिस्काउंट परसेंट की जब बात की जाती है तो वहां पे सौ माइनस करते हैं और प्रॉफिट परसेंट का मतलब सौ में उतना जोड़ते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे सभी की वैल्यू को पुट करते हैं। यहाँ पे क्या क्या चीजें हमारे पास गिवन है फ्रेंड्स, ध्यान दीजिएगा। सीपी कितना दिया गया हंड्रेड, मैं सीपी को हंड्रेड रखता हूँ। मार्केट प्राइस डेढ़ सौ है, डेढ़ सौ रख लेते हैं। डी की वैल्यू कितनी, यानी कि डिस्काउंट परसेंट हमें तो फाइंड आउट करना है, यानी कि सौ माइनस हम डी कर लेते हैं, ठीक है, सौ माइनस डी कर लेते हैं। और प्रॉफिट परसेंट की जब बात की जा रही है तो दस परसेंट यानी कि सौ प्लस दस तो एक सौ दस हम यहाँ पे कर लेते हैं, यानी ये आपका दो हो गया, ये तीन हो गया। क्रॉस में कुछ कटेगा नहीं तो चले क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे, तो क्रॉस करेंगे तो ये आपका दो सौ बीस, राइट साइड में आपका तीन सौ और माइनस में थ्री डी हो जाएगा, ठीक है। यानी कि थ्री डी की वैल्यू देखें तो कितना हो जाएगा अस्सी, और डी की वैल्यू करें तो अस्सी बटे तीन। अब क्वेश्चंस पे थोड़ा सा ध्यान देते हैं। क्वेश्चंस में कह रहा है कि लगभग दस प्रतिशत लाभ प्राप्त करने के लिए कितनी छूट देनी होगी, यानी यहाँ पे देखिए हमारा एग्जैक्ट नहीं कटेगा, ये भी हमारा समथिंग यानी कि जो कि अप्रॉक्स में ही कटेगा। तो आपको पता है फ्रेंड्स सत्ताईस तिया होता है इक्यासी, यानी कि लगभग हम कह सकते हैं सत्ताईस परसेंट इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। लगभग उसको सत्ताईस प्रतिशत, सत्ताईस प्रतिशत का डिस्काउंट देना पड़ेगा, जो कि हम ऑप्शन ए को टिक कर सकते हैं, ठीक है। तो ये रिलेशन काफ़ी अच्छा, आप इसको अच्छे से याद रखिए जब भी इस टाइप का क्वेश्चन आपको दिखे। ये तीन चीज़ें अगर गिवन हो तो एक चीज़ आप यहाँ से आसानी से निकाल सकते हो। जब एक चीज़ निकल जाएगा तो यहाँ पर अगर आप जो कि क्या कह सकते हैं एस पी भी अगर पूछे तो वहाँ पे फिर आप इस तरह से निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा आपको। लेकिन ये आपको कह सकते हैं सुपर डुपर एक फार्मूला है, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न कह रहा है कि सोनिया तथा उसकी माता की आयु का योग उनचास वर्ष है। चलिए सोनिया है और उसकी एक माता है जो उसका योग दिया गया, उनकी आयु का योग उनचास वर्ष। सात वर्ष पूर्व माता की आयु सोनिया की आयु की चार वर्ष है, सॉरी चार गुनी है। सात वर्ष पूर्व की बात की जा रही है, ध्यान से समझिएगा। सात वर्ष पूर्व अगर हम बात करें, क्या कह रहा था, आ, माता की आयु सोनिया का, यानी कि माता और सोनिया का जो रेशियो था चार रेशियो वन है। माता की आयु सोनिया की आयु की चार गुनी थी सात वर्ष पूर्व, ये ध्यान देना सात वर्ष पूर्व, ठीक है। अब आपसे मैं ये कहूँ फ्रेंड्स के साथ पूछा जा रहा है कि सोनिया की आयु ज्ञात कीजिए। चलो इसको मैं आपको बताता हूँ कैसे करना है। ये आपका क्या था, ये वर्तमान में है उनचास वर्ष, यानी कि इन दोनों की आयु जो है वो उनचास वर्ष वर्तमान में है, और हमारे पास जो रेशियो दिया गया है वो क्या है, सात वर्ष पूर्व का। तो हम क्या करते हैं कि इसको सात वर्ष पहले के चले जाते हैं, सात वर्ष पहले ले जाएंगे तो दोनों का सात सात वर्ष कम हो जाएगा। बात समझिएगा कि अगर हम सात वर्ष पीछे जाते हैं तो माता का भी सात वर्ष कम और सोनिया का भी सात वर्ष कम, यानी हम ये कह सकते हैं कि सात वर्ष पूर्व उनका योग कितना था, ठीक है, ध्यान से समझिएगा, सात वर्ष पूर्व उनका योग कितना था, तो उनकी आयु का योग हो जाएगा कितना, घटा देंगे चौदह, सात सात चौदह घट जाएगा, तो उनचास में से चौदह का तो पैंतीस। अब हमारे पास देखिए क्या है, दोनों का रेशियो में सात वर्ष पहले का पता है चार अनुपात एक, यानी हम ये कह सकते हैं फ्रेंड्स कि पाँच एक्स बराबर पैंतीस, तो एक्स की वैल्यू हमारे पास निकल गया सात। ये हम लोगों ने क्यों किया था, ये किया था क्योंकि रेशियो पे काम करने के लिए रेशियो हमारे पास जो सात वर्ष पूर्व का था लेकिन योग था हमारा वर्तमान का, तो मैंने इसको सात वर्ष पहले कर दिया, दोनों का साथ साथ कम करके चौदह वर्ष कम हो गया तो पैंतीस हो गया। अब आसानी से कर सकते हैं कि पाँच एक्स बराबर पैंतीस, यानी कि दोनों का योग कर लेंगे पैंतीस, एक्स की वैल्यू सात। क्वेश्चंस में पूछा गया गया क्वेश्चंस में पूछा गया सोनिया की आयु बताइए, ये नहीं कहा गया कि सात वर्ष पूर्व बताइए, यानी जब नहीं कहा जाता है कुछ भी तो उसका मतलब ये होता है कि वो वर्तमान में हमसे पूछा जा रहा है। यानी कि कह सकते हैं कि सोनिया की वर्तमान आयु देखें तो ये सात वर्ष क्या था, ये जो रेशियो निकला एक्स की वैल्यू यहाँ पे निकला तो वो सात वर्ष पूर्व का था, तो हम इसमें सात वर्ष और जोड़ देंगे, यानी कि वर्तमान में उस सोनिया की आयु कितनी है, चौदह वर्ष, ठीक है।
ये चीज ध्यान रहेगा। अगर यहाँ से उसकी माता की आयु पूछी जाती तो भी आप फाइंड आउट कर सकते थे कि मान लीजिए कि सात वर्ष पूर्व इसकी माता की आयु कितनी होगी, सात चौक अट्ठाईस, सात और जोड़ लीजिए पैंतीस वर्ष उसकी माता की आयु हो जाएगी। ये काफी अच्छा प्रश्न होता है। जब भी इस टाइप का क्वेश्चन दिखे तो आपको इसी तरह से करना है। पहले योग दिया रहता है तो अगर पूर्व की बात की जाए तो आप घटाइए और बाद की बात की जाए तो आप उसमें जोड़ करके रेशियो को बराबर कीजिए। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन को ट्राई करते हैं। पता है फ्रेंड्स, स्टूडेंट लाइफ जो होता है ना बहुत ज़्यादा टफ होता है, क्योंकि इसमें हमें बहुत सारी चीज़ों को झेलना पड़ता है। जैसे अभी देखिए इतनी ज़्यादा गर्मी है, लेकिन हमें क्लास तो लेना है और आपको पढ़ना भी है, तो हम कुछ नहीं कर सकते हैं इसमें, हमें क्लास तो लेना ही है, आपको पढ़ाई करना है, चाहे गर्मी अपने प्रचंड पे ही क्यों ना हो, ठीक है, तांडव कर रहा हो तो अभी हमें पढ़ाई करनी है। चलिए फिलहाल देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि यदि दो संख्याओं का महत्तम समावर्त, महत्तम समापवर्त का मतलब फ्रेंड्स सेफ होता है, ध्यान रखिएगा। यदि दो संख्याओं का महत्तम समावर्त यहाँ पे तीन दिया गया तो बताना है कि दोनों संख्याओं का योग जो कि इक्कीस है तो कितने संभव योग में हो सकते हैं। ध्यान से समझेंगे। मानते हैं फ्रेंड्स दो संख्याओं का एचसीएफ जो कह रहा है वो तीन है, ठीक है, तो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि वो संख्याएं मान लेते हैं कि थ्री एक्स होगा और थ्री वाई होगा, यानी कि एचसीएफ का मतलब क्या है कि उन संख्याओं में तीन कॉमन होना चाहिए, ठीक है ना। तो वो संख्या मान लेते हैं कि थ्री एक्स और एक थ्री वाई है, दो संख्या अलग अलग हो गई। तो क्वेश्चन कह रहा है कि दोनों संख्या का योग यहाँ पे इक्कीस है, यानी कि three x plus three y बराबर इक्कीस दिया गया, तो एक्स प्लस वाई की वैल्यू यहाँ पे हम देख सकते हैं कितना हो जाएगा सात, ठीक है, एक्स प्लस वाई की वैल्यू सात होगा। अब हमें ये बताना है कि ऐसे कितने युग्म पॉसिबल हो सकते हैं जो कि हमारा फ्रेंड्स यहाँ पे सात हो, यानी कि उनका योग सात हो। तो हम ये कह सकते हैं, ध्यान दीजिएगा, एक तो एक और छः हो सकता है, दो और पाँच हो सकता है, तीन और चार हो सकता है, ठीक है। अब उलट के नहीं कर सकते, चार और तीन फिर पाँच और दो, इस तरह से नहीं। तो यहाँ पे कह सकते हैं कितना संभव हो रहा है, तीन हो रहा है, तीन यानी कि तीन युग्म में संभव है। अब ये तीन युग्म का मतलब क्या हुआ, यहाँ पे देखिए जब हम लोगों ने छोटा किया था तो इसका मतलब कि इन सभी में तीन कॉमन है, तो ये कह सकते हैं कि एक का मतलब तीन है और छह का मतलब अठारह, गुना कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे हमने देखा था ना संख्या में थ्री एक्स है, तो, तो करके देखते हैं कि इक्कीस आ रहा है कि नहीं, उनका योग आना चाहिए इक्कीस ना, तब इसलिए तो यहाँ तक भी हमारा राइट आंसर हो सकता है कि तीन योग में बन रहा है, कोई दिक्कत नहीं, राइट आंसर आप तीन को टिक करके बढ़ सकते हैं कि तीन युग में पॉसिबल है। लेकिन चेक कर लेते हैं कि कौन कौन सी संख्या है जो कि हमें इक्कीस दे रहा है। जैसे यहाँ पे अगर देखिए दो है तो तीन में गुना करेंगे तो तीन दूनी छः और पंद्रह तिया पाँच तिया पंद्रह, ठीक उसी तरह से यहाँ पे करें तो तीन तिहाई नौ, चार तिहाई बारह, यहाँ पे सभी को जोड़ करके देखिए इक्कीस आ रहा है, पंद्रह छः और इक्कीस आ रहा है, बारह नौ इक्कीस आ रहा है, यानी ये तीन संख्याएं पॉसिबल है, यानी तीन युग में पॉसिबल है जो कि फ्रेंड्स इक्कीस आपका लाएगा, ठीक है। तो राइट आंसर हम यहाँ पे ऑप्शन ए को टिक कर सकते हैं। काफी अच्छा प्रश्न है, इसको अच्छे से समझ लीजिएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि दिए गए त्रिभुज एबीसी में एडी, बीई और सीएफ ऊंचाई है। चलिए एक त्रिभुज दिया गया, और वैसे भी इस त्रिभुज से हमें कोई मतलब नहीं है, बस मैं आपको ऐसे लिख देता हूँ ए बी सी। बस इसके लिए एक छोटा सा कॉन्सेप्ट होता है, आप उसको समझ लीजिएगा। ए डी बी सी और सी एफ, यानी कि ए डी हो गया और ये आपका कितना है बी ई है ना, बी ई है, और ये आपका सी एफ है। इसकी ऊंचाई हो गया, यानी कि ये सभी ऊंचाई हो जा रहा है। यदि इनका अनुपात यानी ए डी और बी ई और सी एफ, इनका अनुपात कितना दिया गया, चार रेशियो पाँच रेशियो छः दिया गया। तो हमसे पूछा जा रहा है कि बी सी अनुपात सी ए अनुपात ए बी, यानी जो भुजाएं दी गई थी उनका अनुपात क्या होगा। बी सी अनुपात सी ए अनुपात ए बी है ना, हाँ ए बी है, तो इनका अनुपात बताइए कि क्या होगा। ठीक है, देखिए इसको करने के लिए ज़्यादा कुछ नहीं करना होता फ्रेंड्स, इसमें हमें बस ये ध्यान रखना है कि ये जो रेशियो होता है ना इसका अपोजिट होता है, यानी हम ये कह सकते हैं कि इतना बराबर, डायरेक्ट हम लिखते हैं, देखिए इतना बराबर हम कह सकते हैं कि one by A D ratio one by B, एक डायरेक्ट कह सकते हैं कि थ्योरम ही कह सकते हैं या फिर एक कॉन्सेप्ट ही समझिए, सी एफ होगा, ये होता है डायरेक्ट, यानी इतना बराबर हम इतना लिख सकते हैं। तो एक बटे चार कितना हो गया, इनका वैल्यू कितना था चार, एक बटे पाँच और एक बटे छः। तो सभी कैल्शियम लेंगे तो कितना होगा, चार पाँच छः कैल्शियम आप कहेंगे, छः पाँच चार कैल्शियम डायरेक्ट साठ होगा। ठीक है, साठ हो गया, पंद्रह चौका साठ ये हो जाता है, और बीस पच्चे, सॉरी बारह पच्चे साठ ना, बारह पच्चीस साठ और ये दस छः के साठ, यानी कि रेशियो हमारा कितना बन गया, पंद्रह बारह दस का रेशियो बनेगा, जो कि फ्रेंड्स ऑप्शन आप मैच करके देख सकते हैं। ठीक है, पंद्रह बारह दस का जो कि कह सकते हैं रेशियो बनेगा। तो इस टाइप का क्वेश्चन ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो बस इसको आप इसी तरह से याद रखिएगा, कुछ भी इसमें करना नहीं होता, बस आपसे ये पूछे तो आप इसको अपोजिट करके लगा लीजिए। ठीक है ना, चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चंस को ट्राई करते हैं। हमारे एप्लीकेशंस पे मैथ्स की कोर्स कराई जाती है, जो कि काफ़ी अच्छे तरीके से एकदम चैप्टर वाइज मैं यहाँ पे पढ़ा रहा हूँ। अगर आपकी मैथ्स वीक है तो आप फ्रेंड्स हमारे साथ जुड़ सकते हैं और वहाँ पे आप बिल्कुल बारीकी से हर चैप्टर को अच्छे तरीके से समझ सकते हैं। वहाँ पे मैंने काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चंस, क्वेश्चंस के साथ कॉन्सेप्ट भी आपको समझाया, बिल्कुल बारीकी से तोड़ करके। अगर आपकी मैथ्स बहुत ज़्यादा वीक है, यानी कि आपको मैथ्स समझ में नहीं आती, फिर भी मैं आपके वहाँ पे पूरी कोशिश किया हूँ कि आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगी। एक बार हमारे साथ जुड़ सकते हैं। उस बैच का लिंक यानी कि उस कोर्स का लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। जैसे ही आप उस पर क्लिक करिएगा तो आपको अगर आपने एप्लीकेशन डाउनलोड कर रखा है हमारी एप्लीकेशंस को तो बहुत अच्छी बात है, नहीं किया तो आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं online study zone के एप्लीकेशंस को, और साथ ही साथ उस कोर्स पे जाकर के फ्रेंड्स पेमेंट करके आप हमारे साथ वहाँ पे मैथ्स को सीख सकते हैं बिल्कुल बारीकी से अच्छे तरीके से, क्योंकि फ्रेंड्स मैथ्स जो कि आपके आने वाले मेंस एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर आपको लगता है कि मेंस थोड़ा सा अगर वीक है आप काम चला लोगे तो ऐसा बिल्कुल नहीं होने वाला है, क्योंकि पिछली बार भी एग्जाम्स में मेंस की यानी कि मैथ्स की वजह से ही बाकी लोगों का भी रिजल्ट नहीं हुआ था। काफ़ी लोग थे जिनका मैथ्स वीक था और उनकी जीके तो अच्छे थे, लेकिन वो मैथ्स पे पकड़ ना होने की वजह से रिजल्ट नहीं दे पाए। तो फ्रेंड्स आप एक गलती बिल्कुल भी ना करें। अगर आपको लगता है कि आपका जीके ठीक है लेकिन मैथ्स वीक है तो आप ऐसा गलती ना करें। कुछ मैथ्स आपको ज़रूर वहाँ पे सीखने चाहिए, क्योंकि दस क्वेश्चन जो मैथ के आते हैं उसमें से आपको पाँच सात क्वेश्चन तो करना ही पड़ेगा, क्योंकि उसके बिना आपका रिजल्ट लेना मुश्किल हो सकता है। तो बस यही आपसे रिकमेंड करूँगा फ्रेंड्स कि आप जाकर के हमारे मैथ्स के कोर्सेज को ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि काफ़ी हेल्पफुल होगा आपके लिए।
बाकी आप अपनी तरफ से देख सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको पढ़ा ही रहा हूँ, आप वहाँ पे पढ़ सकते हैं, लेकिन वहाँ पे आपको चैप्टर वाइज बताया जा रहा है, अच्छे तरीके से क्लियरली कराया जाएगा सारी चीज़ों को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राम और सोहन क्रमशः 20 किलोमीटर प्रति घंटा और 30 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ते हैं। यदि वे एक ही शुरुआती बिंदु से विपरीत दिशा में दौड़ते हैं तो उस समय का पता लगाइए जिसके बाद वे एक दूसरे से चालीस चार सौ किलोमीटर दूर होंगे। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, वो दोनों एक दूसरे से विपरीत दिशा में जा रहे हैं, एक इधर जा रहा है, एक इधर जा रहा है, ठीक है। जब विपरीत दिशा में जाती है तो सापेक्ष चाल क्या होता है, सापेक्ष चाल को हम लोग फ्रेंड्स जोड़ देते हैं। ये ध्यान दीजिएगा, जब विपरीत दिशा में जाती है तो सापेक्ष जो चाल होता है, सापेक्ष चाल जोड़ दिया जाता है। तो यहाँ पे सापेक्ष चाल कितना था, एक तो 20 और एक 30 था, यानी कि उनका अलग अलग चाल 20 और 30 था, तो टोटल कितना हो जाएगा, 50 किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है, 50 किलोमीटर प्रति घंटा। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा दूरी कितनी है, यानी कि हमसे पूछा रहा है कि समय, समय बराबर क्या होता है, समय बराबर दूरी बटे चाल, दूरी बटे चाल, हम स्पीड कर सकते हैं, ये हो गया। तो यहाँ पे डिस्टेंस कितना था, डिस्टेंस बोला जा रहा है कि 400 किलोमीटर का डिस्टेंस हो जाएगा कितने समय में, तो 50 किलोमीटर के हिसाब से अगर वो चल रहा है तो 8 घंटे में, ठीक है, 8 घंटे में। बस यहाँ पे ये समझना था कि जब वो विपरीत दिशा में जा रहे हैं तो आपका चाल क्या होगा, सापेक्ष चाल क्या होगा, जोड़ देते हैं। अगर वो एक ही दिशा में चलते तो वहां पे हम सापेक्ष चाल को घटाते हैं, ये बस ध्यान रखना था। चलिए अगला क्वेश्चन है कि 100 मीटर की लंबी एक रेलगाड़ी 30 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल रही है, रेल पथ के पास खड़े एक व्यक्ति को पार करने में किस, कितना समय लगेगा। मैं आपको कई बार बता चुका हूं कि जब कोई ट्रेन किसी व्यक्ति को पार कर रही हो या फिर किसी खंबे को पार कर रही हो, किसी पुल को पार कर रही हो, तो उस वक्त ट्रेन खुद की लंबाई को ही पार करते हैं, बाकी कोई चीज़ों को हम लोग ध्यान में नहीं रखते हैं। लेकिन बस इसका विपरीत अगर हम बात करें, नदी किसी पुल को पार कर रही हो, यानी कि जो लंबा चीज़ है किसी पुल को पार कर रहा हो, किसी प्लेटफॉर्म को, किसी ब्रिज को, तो वहाँ पर ट्रेन की लंबाई के साथ साथ ब्रिज की लंबाई को भी ऐड करते हैं, यानी कि वो टोटल आपका डिस्टेंस हो जाता है। फिलहाल यहाँ पे क्या है कि एक आ, रेलवे पथ के पास खड़े व्यक्ति को पार कर रहा है, यानी कि व्यक्ति की लंबाई बहुत, यानी कि मैं अब मान लीजिए मैं खड़ा हूँ तो मेरा लंबाई कितना हुआ, लंबाई तो मतलब ये अगर देखें तो बहुत छोटा माना जाता है ट्रेन की तुलना में, इस वजह से वहाँ पे नेग्लेक्ट किया जाता है। पुल की लंबाई हो, ट्रेन की, आ, ट्रेन के पास कोई खड़ा व्यक्ति हो, उसकी हम लंबाई को नेग्लेक्ट मान देते हैं, मानते ही नहीं कि है, ठीक है। तो यहाँ पे डायरेक्ट ट्रेन अपनी लंबाई को पार करते हैं, यानी कि वो डिस्टेंस हो जाता है उस जितना उसकी लंबाई होगी। तो क्वेश्चन में कह रहा है कि समय बताइए, तो समय बराबर क्या हो जाएगा, समय बराबर दूरी बटे चाल। तो दूरी कितना है, 100 मीटर की दूरी हो जाएगी, और चाल अगर हम यहाँ पे देखें तो 30 किलोमीटर में दिया गया, किलोमीटर प्रति घंटा। तो हम इसको कन्वर्ट करेंगे, आपको पता है कि किलोमीटर प्रति घंटा को अगर मीटर प्रति सेकंड में जाना है तो हम क्या करते हैं, पाँच बटे अठारह से गुना करते हैं। तो डायरेक्ट मैं पाँच बटे अठारह से यहाँ पे गुना करूंगा तो अठारह नीचे, तो मैं इसको ऊपर भेज देता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए बीस पच्चीस सौ ये हो गया, एक जीरो से एक जीरो खत्म, तीन छक्के अठारह, यानी कि छह दूनी की बारह सेकंड का समय लगेगा, ठीक है। ये काफी अच्छा प्रश्न है, ये क्वेश्चन भी पिछली बार, यानी इस टाइप का क्वेश्चन भी पिछली बार पूछा गया था, तो ध्यान से समझ लीजिएगा। चलिए अगला प्रश्न क्या कह रहा है कि ए एक आ, काम को 21 दिन में कर सकता है, बी उसे 40 दिन अधिक कुशल है, बी द्वारा उसी काम को अकेले समाप्त करने में अपेक्षित कितने दिन लगेंगे। देखिए बहुत अच्छे तरीके से इसको हम समझ लेते हैं। मानते हैं फ्रेंड्स कि ए जो है वो सौ दिन में करता है, ठीक है, मान के चलते हैं सौ दिन में। तो बी क्या है कि उससे चालीस प्रतिशत अधिक कुशल है, यानी कि एक सौ चालीस, एक सौ चालीस करता होगा, ठीक है, एक सौ चालीस दिन में करता होगा, अधिक कुशल है। यहाँ पे मान लेते हैं एक सौ इस तरह से एक सौ चालीस। लेकिन फ्रेंड्स अगर हम बात करें तो ये दिन हुआ, ये दिन हुआ, ये दिन हुआ, लेकिन इफिशियंसी की बात यहाँ पे की जाती है, कुशल का मतलब क्या होता है कि जल्दी करने का मतलब ना, कुशल है तो वो जल्दी कर देगा। तो इनकी इफिशियंसी यहाँ पहले हम रेशियो देख लें तो ये रेशियो कुछ इनका इस तरह से बन जाएगा। ए और बी का रेशियो अगर हम देखें तो कह सकते हैं कितना, पाँच और सात का रेशियो बन जाएगा, ठीक है, पाँच और सात का रेशियो। लेकिन अगर हम ये क्या है इनके काम का रेशियो कि इतने दिन में ये करेगा, ए पाँच दिन में करेगा, बी सात दिन में करेगा। लेकिन अगर इफिशियंसी की बात करें तो इसका अपोजिट हो जाता है। इफिशियंसी जो होता है वो फ्रेंड्स काम का अपोजिट हो जाएगा, टाइम का अपोजिट होगा, यानी कि सात रेशियो पाँच होगा, ठीक है, सात रेशियो पाँच होगा। ध्यान समझिएगा, क्योंकि आपको पता है फ्रेंड्स कि टाइम इक्वल टू क्या होता है, वर्क अपॉन में इफिशियंसी, ठीक है, वर्क अपॉन में इफिशियंसी, ये दोनों देखिए एक दूसरे के अपोजिट होता है, यानी टाइम ज़्यादा रहेगा तो इफिशियंसी कम, इफिशियंसी कम रहेगा तो टाइम ज़्यादा लगेगा, बिल्कुल सही, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है कि टाइम मान लीजिए कि ए ए और बी का रेशियो पाँच अनुपात सात था, तो इनकी इफिशियंसी का जो रेशियो होगा यानी कि कार्य क्षमता का जो अनुपात होगा वो सात अनुपात पाँच होगा, अपोजिट। अब क्वेश्चंस में कह रहा था कि ए जो है उस काम को 21 दिन में कर रहा था, यानी सात का जो है वो 21 है तो पाँच कितना का गुणा है, तीन का गुणा है, तो हम यहाँ पर भी तीन का गुणा कर लेंगे यानी कि पंद्रह, ठीक है। यानी कहने का मतलब बी जो उस काम को अकेले कितने दिन में करेगा, पंद्रह दिन में, जो कि ऑप्शन हम सी को देख सकते हैं। अगर आपको ये चीज़ समझ में नहीं आती तो आप इस तरह से भी कर सकते हैं कि ए मानते हैं कि फ्रेंड्स इक्कीस दिन में कर रहा था और बी क्या कर रहा है कि इससे चालीस प्रतिशत अधिक कुशल है, तो इक्कीस गुने सौ बटे में एक सौ चालीस परसेंटेज कर लीजिए इस तरह से, तो सात तिया इक्कीस, सात दूनी की चौदह, एक जीरो से एक जीरो खत्म, सात दूनी की चौदह, यहाँ पे देखिए पाँच, यानी कि पाँच तिया पंद्रह। बी को करने में कितना समय लगा, पंद्रह दिन। तो उस तरह से भी कर सकते हैं और इस तरह से भी कर सकते हैं, जो आपको अच्छा लगे उस तरह से कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है फ्रेंड्स। तो आज की इस क्लास में पूरे मेरे पास इतने ही सारे क्वेश्चंस थे। आई होप कि आप लोग को अच्छा लगा होगा। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा, ए भुजा वाले वर्ग के क्षेत्रफल व ए भुजा वाले समबाहु त्रिभुज के क्षेत्रफल का अनुपात क्या होगा। ये क्वेश्चन बहुत इजी है, लेकिन कब, जिनको फॉर्मूला याद है तब, क्योंकि मैंने आपको बताया है इससे पहले हम लोग का जो पेड क्लास चलता है उसमें मैंने आपको बताया कि मेंसुरेशन को आप तब तक नहीं कर सकते जब को जब तक कि आपको फॉर्मूले अच्छे तरीके से पता ना हो। अब जब तक कि आपको जो फिगर उनका होता है उसमें अच्छे तरीके से आपको क्लियरेंस ना हो कि कौन सा फिगर किसका होता है, क्या क्या चीज़ें उसमें होती है, कौन सा टर्म्स होता है, तो इन सभी चीज़ों को अच्छे तरीके से समझेंगे। यहाँ पे देखिए बात की जाए एक वर्ग की, एक्चुअली यहाँ पे फिगर का हमें कोई मतलब नहीं है, लेकिन मैं बस आपको समझा देता हूँ। एक समबाहु त्रिभुज है, ठीक है, समबाहु त्रिभुज की पता है आपको तीनों भुजाएं आपस में इक्वल होती है, ठीक उसी तरह से वर्ग की आपस में चारों भुजाएं इक्वल होती है। क्वेश्चंस में क्या ये कह रहा है कि ए भुजा वाले वर्ग का क्षेत्रफल, यानी आपको पता है फ्रेंड्स कि वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है। वर्ग का क्षेत्रफल की अगर बात करें तो साइड का स्क्वायर, ठीक है। लेकिन अगर हम बात करें कि समबाहु त्रिभुज, जिसको इंग्लिश में इक्विलेटरल ट्रायंगल कहते हैं, इक्विलेटरल ट्रायंगल मतलब इसकी तीनों साइड इक्वल होता है और सभी जो एंगल होता है सिक्सटी डिग्रीज का होता है, ठीक है, सभी एंगल सिक्सटी डिग्रीज का होता है। इसका क्षेत्रफल क्या होता है, इसका क्षेत्रफल अगर हम बात करें तो इसका एरिया कह सकते हैं root three by four इंटू साइड का स्क्वायर, ठीक है, साइड का स्क्वायर। इन्हीं दोनों का रेशियो पूछा जा रहा है, तो इन दोनों का रेशियो हम कर लेते हैं। रेशियो में करना है तो ऊपर हमारा ये स्क्वायर हो जाएगा, क्योंकि वर्ग का क्षेत्रफल का रेशियो पूछा जा रहा है कि त्रिभुज के क्षेत्रफल के साथ, तो इसका क्षेत्रफल और इसके नीचे हम लोग इसको लिख देते हैं। रूट थ्री बाई फोर को मैं ऊपर करता हूँ क्योंकि थर्ड बटा है जो ऊपर चला जाएगा, तो इसको मैं हटाता हूँ और नीचे आपका गुना में जो ए स्क्वायर होगा, तो ए स्क्वायर से ए स्क्वायर खत्म, कुछ करना नहीं था, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, बस आपको यहाँ पे फॉर्मूला ध्यान में रखना था, इसका फॉर्मूला क्या होता है, ठीक है, बहुत सिंपल सा है, सभी लोगों ने डेफिनेटली कर लिया होगा। इसी तरह से यहाँ पे एक छोटा सा मैं पॉइंट और आपको बताता हूँ। कभी-कभी क्या होता है क्वेश्चंस में पूछा जा सकता था यही क्वेश्चंस कि इसका क्षेत्रफल यानी कि इसका वर्ग का क्षेत्रफल के साथ-साथ इसके भुजा का बताइए कि त्रिभुज की जो ऊंचाई है उसका अनुपात हमें बताइए। तो सबसे पहले हम अगर हम क्वेश्चंस पे पूछा था, अगर इस तरह से ना भी पूछा जा सकते और डायरेक्ट ये पूछा जाता कि समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई निकालिए, कोई यहाँ पे भुजा इसका दिया रहता, तो क्या होता है समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई बराबर हम डायरेक्ट निकाल सकते हैं रूट थ्री बाई टू गुने साइड, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, ये होता है समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई बराबर, एक फार्मूला ये होता है और इसका एरिया बराबर फार्मूला ये होता है। तो ये दोनों फार्मूले को अच्छे से याद रखिए क्योंकि अक्सर ये काम आने वाला फार्मूला है, ठीक है। चलिए सेकंड क्वेश्चन ट्राई करते हैं। सेकंड क्वेश्चन है कि एक वर्ग और एक समबाहु त्रिभुज का परिमाप समान है। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, चलिए इसी फिगर से हमारा काम होने वाला है। अब मानते हैं कि इसका आपको पता है कि परिमाप बराबर क्या होता है। परिमाप का मतलब कि किनारे का जो साइड हम देखते हैं उन्हीं सभी का योग होता है, टोटल हमारा जो लंबाई कह सकते हैं इस तरह से। तो समबाहु सॉरी ये आपका वर्ग है, तो वर्ग की चार भुजाएं, तो कहने का मतलब कि चार गुने साइड इसका हो जाएगा टोटल परिमाप। और ठीक इसी तरह से इसका परिमाप की बात करें तो थ्री गुने साइड हो जाएगा, क्योंकि इसका भी साइड एक दो और तीन साइड है, तो थ्री ए। ये दोनों आपस में बराबर दिया गया। क्वेश्चंस में बोला गया कि फोर ए जो है वो थ्री ए के बराबर है। थ्री गुने हम भुजा लिख लेते हैं, दोनों इक्वल करते हैं, दोनों अलग अलग भुजा कर लेते हैं, ठीक है, इस तरह से। आगे क्वेश्चन में कि वर्ग का विकर्ण बारह रूट टू है। वर्ग का विकर्ण, अब बताइए फ्रेंड्स कि वर्ग का डायगोनल क्या होता है। वर्ग का डायगोनल रूट टू गुने साइड होता है, ये ध्यान रखिएगा। तो इसका डायगोनल दिया गया बारह रूट टू, तो हम यहाँ से साइड निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे रूट टू रूट टू खत्म, ए बराबर क्या निकल गया, ए बराबर निकल गया आपका बारह। ये बारह क्या है, ये बारह हम कह सकते हैं इसका साइड निकला है ये वाला, ठीक है, ये वाला बारह निकल गया। तो ये बारह निकल गया तो उसका टोटल परिमाप कितना हो गया, टोटल परिमाप बारह चौका अड़तालीस टोटल परिमाप हो गया। ये जो अड़तालीस होगा किसके बराबर होगा, इसके बराबर होगा, यानी कि थ्री ए के बराबर हम कर सकते हैं अड़तालीस। क्यों? क्योंकि दोनों का परिमाप क्वेश्चंस में बोला गया था इक्वल था, तो मैंने दोनों का परिमाप इक्वल कर दिया। यहाँ पे फोर ए बराबर अड़तालीस है, तो ये अड़तालीस किसके बराबर हो गया, इसके बराबर, इसके परिमाप के बराबर। यानी हम यहाँ से अगर इसकी भुजा देखें तो आप कह सकते हैं सोलह तीन अड़तालीस, सोलह निकल गया। अब क्वेश्चन में पूछा रहा है कि त्रिभुज का क्षेत्रफल बताइए, यानी इस त्रिभुज का क्षेत्रफल। तो बस हम लोगों ने फार्मूला भी जस्ट यहाँ पे देखा, फार्मूला ये है, बैठा दीजिए रूट थ्री बाई फोर और भुजा कितना निकला है सोलह गुने सोलह, तो सोलह चौका चौंसठ यहाँ पे आप आसानी से कर सकते हैं, सोलह चौका चौंसठ, चौंसठ रूट तीन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। बताइए कोई दिक्कत? बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, बस यहाँ पे मेंसुरेशन में आपको समझना होता है कि कौन से फिगर की बात की जा रही है, फिगर में क्या-क्या टर्म्स होते हैं, बस उस चीज़ को ध्यान रखिएगा, आसानी से कर सकते हैं। यहाँ पे एक और फार्मूला आपको दिखा होगा, क्या है, डायगोनल, ठीक है, यानी कि वर्ग का विकर्ण। वर्ग का विकर्ण क्या होता है, रूट टू गुने भुजा, ये आपको याद रखना। तो उम्मीद करते हैं यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होगी। वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। चलिए अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। अब देखिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है क्या है कि चार, छः, आठ तथा बीस से विभक्त होने वाली सबसे छोटी संख्या कौन सी है जो वर्ग भी है। ध्यान से समझेगा, यहाँ पे हमारे पास नंबर क्या है, चार है, छः है, आठ है और बीस है, ठीक है। ये हमारे पास चार नंबर दी गई हैं और इससे पूछा जा रहा है कि इससे विभक्त होने वाली सबसे छोटी संख्या कौन सी है जो कि पूर्ण वर्ग भी है। तो सबसे छोटी संख्या की बात की यानी कि हमें सबसे पहले एलसीएम देखना पड़ेगा, यानी कि चार, छः, आठ और बीस का एलसीएम हम डायरेक्ट कैसे निकालेंगे। तो एलसीएम निकालने का मेथड मैंने आपको बता दिया है कैसे निकाला जाता है। तो क्या करते हैं, सबसे एलसीएम की बात करें तो सबसे बड़े वाले नंबर को उठाएंगे बीस, जिससे ये कट जाता है उसको काट दीजिए, यानी कि चार से खत्म हो गया इसको हटाते हैं। छः और आठ से तो ये नहीं कट रहा है, लेकिन अब हमें कटाने के लिए इसको कितना बढ़ाना पड़ेगा कि ये दोनों से कट जाए, यानी कि दोनों के टेबल में आ जाए। तो अगर मैं बीस छः के छः यानी एक सौ बीस कर दूँ, ठीक है, एक सौ बीस कर दूँ तो ये इससे भी कट जाएगा और इससे भी कट जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। बीस छः के बीस से और पंद्रह आठे बीस से ये कट जाएगा, यानी कि हमारा एलसीएम बन गया आपका एक सौ बीस। कैसे होता है मैं आपको ये समझा चुका हूँ फ्रेंड्स कैसे होता है। एलसीएम जब बात की तो सबसे बड़ी संख्या को उठाइए, बाकी जो जिस संख्या से कट जाती है तो बिल्कुल सही कट जाती है, कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन जब नहीं कटता तो इसको आप इतना बढ़ाइए ताकि आसानी से कट जाए। जब ये अगर आपको इस तरह से नहीं करने आए तो आपको वो बचपन वाला मेथड तो पता ही है कि कैसे करते हैं, आसानी से इस तरह से कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। लेकिन फिलहाल यहाँ पे आसानी से हो जा रहा था तो मैंने इसका कर दिया, यानी हमारे पास एलसीएम कितना निकल गया एक सौ बीस, एक सौ बीस निकल गया। क्वेश्चंस में है कि वो छोटी से छोटी संख्या कौन सी जो कि वर्ग भी है। ऑप्शंस हमारे पास क्या है, ऑप्शंस है नौ सौ, एक तो है चार सौ, तीसरा ऑप्शन है छत्तीस सौ और चौथा ऑप्शन हमारा है अट्ठारह सौ। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, एक सौ बीस से तो कटना चाहिए पूरी तरह से, जो कि पूर्ण वर्ग भी होना चाहिए। तो पूर्ण वर्ग तो सब दिख रहा है, लेकिन ये हमारा पूर्ण वर्ग नहीं है, वैसे भी हमारा ये खत्म हो जाएगा, पूर्ण वर्ग नहीं है। ये पूर्ण वर्ग है, ये पूर्ण वर्ग है, ये पूर्ण वर्ग है, लेकिन ये हमारा एक सौ बीस से कटेगा नहीं, ये भी खत्म हो गया, ये भी हमारा कटेगा नहीं, ये भी खत्म हो गया। ये एक सौ बीस से तो कट रहा था लेकिन ये पूर्ण वर्ग नहीं है, ठीक है। पूर्ण वर्ग का मतलब क्या है, जिसका हम लोग अच्छे तरीके से स्क्वायर रूट निकाल सके उसको कहते हैं। तो छत्तीस सौ का आसानी से निकल जाएगा, क्योंकि छत्तीस सौ कहने का मतलब कि छत्तीस सौ का अगर हम देखें तो ये साठ का आसानी से निकल जाएगा, ठीक है। तो ये इस तरह से कह सकते हैं कि एक सौ बीस से ये पूरी तरह से डिविजिबल भी है और ये एक स्क्वायर रूट भी हो जा रहा है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन सी, यानी कि छत्तीस सौ, ठीक है फ्रेंड्स। तो आपने यहाँ पे क्या सीखा, आपने यहाँ पे ये देखा कि हमें सबसे पहले जब छोटी से छोटी संख्या की बात की जाती है तो वहाँ पे हमें एलसीएम निकालना पड़ता है। एलसीएम निकालने का मेथड कई सारा है। एलसीएम यहाँ पे निकालने के बाद आप ऑप्शंस के थ्रू देख सकते हैं कि कौन सा हमारा सेटिस्फाई कर रहा है। चलिए फिलहाल बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि यदि एक राशि पर दो वर्ष में दस प्रतिशत प्रति वर्ष की दर से चक्रवृद्धि ब्याज इक्कीस सौ रुपया हो रहा है, यानी कि दो वर्ष दस प्रतिशत। तो मैंने आपको चक्रवृद्धि ब्याज जब इससे पहले पढ़ाया था, हम यूट्यूब पर ही पढ़ाए थे आपको बहुत पहले, तो उस वक्त मैंने आपको बताया था कि चक्रवृद्धि ब्याज दो वर्ष का होता है तो डायरेक्ट हम कैसे निकालते हैं। तो डायरेक्ट हम अब निकालते हैं जो सी आई बराबर हम कहते हैं पी गुने जो परसेंटेज होता है उसी पे काम करते हैं। तो डायरेक्ट हम बताते हैं आपको परसेंटेज पे कैसे काम किया जाता है। समझिएगा यहाँ पे एक्चुअली ये थोड़ा सा कॉन्सेप्ट है, मैं आपको ये समझाऊंगा बाद में, फिलहाल ये समझिए। डायरेक्ट हमारा सी आई कितना है, सी आई यहाँ पे इक्कीस सौ रुपया, इक्कीस सौ। हमें पी निकालना है तो पी हम मान लेते हैं कि हमारे पास मूलधन पी है, ठीक है। अब बात यहाँ पे दस परसेंट की की जा रही है तो दस परसेंट को हम डायरेक्ट कैसे तोड़ते हैं। देखिए जब पाँच परसेंट हो, अगर पाँच परसेंट दिया रहता तो हम कैसे तोड़ते हैं, बात दो वर्ष की हो तब इस कंडीशन को लगाते हैं, तीन वर्ष के लिए अलग कंडीशन होता है, ध्यान से समझिएगा। दो वर्ष की बात कीजिए तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, दो वर्ष के लिए हम करते हैं ये कि पाँच पहले इसको दस कर लीजिए, दो से गुना कर लीजिए, उसके बाद क्या करना है कि इसका स्क्वायर कर लीजिए, यानी कि देखिए समझिए, पहले इसको दो से गुना करेंगे, पाँच दूनी की दस, और फिर इसका स्क्वायर करके दो अंक के बाद पॉइंट बैठेंगे। ठीक उस तरह से अगर सात रहता तो सात परसेंट रहता तो क्या करते हैं, सात परसेंट रहता तो सात दूनी की चौदह और सात सत्ते उनचास, ये हो जाता, ठीक है। ये हमारा परसेंटेज में होता है, ये ध्यान रखिएगा परसेंटेज में होता है। ठीक उसी तरह से क्वेश्चंस में दस परसेंट लिखा गया तो हम क्या करेंगे, दस परसेंट लिखा गया, चलो इसको अलग लिखते हैं ताकि यहाँ पे हम डायरेक्ट लिखें। दस परसेंट है तो क्या करेंगे, तो मैंने आपको क्या पता पहले गुना करेंगे, दस दूनी की बीस और दस का स्क्वायर कितना हो जाएगा सौ, लेकिन जब पॉइंट के बाद तीन अंक आता है तो इसको एक अंक इधर कर देते हैं, इक्कीस परसेंट यहाँ पे हम रखेंगे, इक्कीस परसेंट परसेंट रखेंगे तो परसेंट को अगर मैं हटाता हूँ तो नीचे हमारा क्या हो जाएगा, नीचे हमारा सौ हो जाएगा, ठीक है, परसेंट के लिए नीचे हमारा सौ हो जाएगा। अब यहाँ पे समझिए इक्कीस से इक्कीस खत्म, बचा ऊपर में सौ, यानी कि पी हम डायरेक्ट निकाल सकते हैं सौ पे चार एक, यानी एक पे चार जीरो, ये हमारा हो गया मूलधन। अगर आपको ये चीज़ नहीं समझ में आ रहा है तो फ्रेंड्स आप आसानी तरीके से हमारा जो फॉर्मूला होता है चक्रवृद्धि ब्याज वाला उस तरह से भी निकाल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं है। एक ये होता है शॉर्टकट मेथड जो कि दो वर्ष रहने पर हम आसानी तरीके से निकाल सकते हैं। तीन वर्ष रहता है तो थोड़ा सा मुश्किल होता है, हम तीन वर्ष के लिए क्योंकि दूसरा कॉन्सेप्ट है, फिलहाल हम यहाँ पे वो डिस्कस नहीं कर रहे हैं। तो यहाँ पे हम समझते हैं कि पी हमारा निकल गया दस हजार रुपये। जब पी दस हजार हो गया तो क्वेश्चन में पूछा गया कि उसी धनराशि, यानी कि राशि तो हमारा निकल गया, वही धनराशि हो गया दस हजार रुपये, पर दो वर्ष के दो वर्ष में उसी दर से जो पहले का रेट था दस परसेंट उसी पे चक्र साधारण ब्याज निकालना है, यानी दस हजार रुपये जो दस परसेंट के रेट पे दो वर्ष का साधारण ब्याज, साधारण ब्याज पी आर टी बट्टे सौ होता है, तो पी आर टी बट्टे सौ मैंने कहा, डबल जीरो से डबल जीरो खत्म, दो पे तीन जीरो, यानी कि करेक्ट आंसर हमारा हो गया दो हज़ार रुपये। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, कुछ नहीं करना है, बस यहाँ पे एक छोटा सा कॉन्सेप्ट था, आपको ये लगाएंगे तो बहुत जल्दी कर सकते हैं, अदरवाइज आप दूसरा जो मेथड लगाएंगे सी आई वाला जो फार्मूला होता है उस तरह से लगाएंगे तो थोड़ा सा आपको टाइम लगेगा, बस ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कैसे इसको सॉल्व करते हैं। चलिए फिलहाल बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहा है कि 2.3 के पावर क्यूब है, माइनस zero point zero two seven दिया गया। इस क्वेश्चन को देखने के बाद आपको डायरेक्ट सॉल्व कर लेना चाहिए फ्रेंड्स, कुछ नहीं करना है, क्योंकि यहाँ पे a माइनस बी का होल क्यूब वाला फार्मूला का यूज किया गया। देखिए यहाँ पे 2.3 का क्यूब लिखा गया और माइनस में देकर के 0.027 लिखा गया, ठीक है। नीचे हम क्या लिख सकते हैं, नीचे 2.3 का स्क्वायर प्लस 0.69 और प्लस 0.09, बस। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, अगर मैं ऊपर वाले को थोड़ा सा इस तरह से छेड़छाड़ कर दूं तो बताइए कोई प्रॉब्लम होगा आपको, इस तरह से कर दूं तो, क्योंकि इसका फिर से मैं गुना करूंगा तो हमारा यही आएगा, तीन के पावर तीन का मतलब सत्ताईस और पॉइंट के बाद तीन है तो यानी कि तीन पॉइंट के बाद तीन अंक हो जा रहा है, बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे इस तरह से कर सकते हैं, आपको ये फार्मूला पता होगा, कुछ नहीं करना, उसको मैं छोड़ता हूँ। आपको ये फार्मूला पता होगा कि A cube minus B cube बराबर क्या होता है। A cube minus B cube बराबर A minus B into A square plus B square plus A B, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, या फिर A square plus A B plus B square कर सकते हैं। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, यही वाले चीज़ को यहाँ पे लिखा गया, ए स्क्वायर हो गया प्लस में बी स्क्वायर हो गया प्लस ए बी हो गया, यानी हम डायरेक्ट इसको कर सकते हैं कि A cube minus B cube अगर फार्मूला लगाएंगे तो ये ऊपर नीचे ये टोटल और ये टोटल यहाँ पे कटेगा, सिर्फ और सिर्फ हमारा ये बच जाएगा कि A minus B, A minus B बच जाएगा, ये बचेगा, ठीक है। ध्यान से समझ रहे हैं मैं क्या कह रहा हूँ। A cube minus B cube अगर फार्मूला लगाऊंगा तो ये टोटल मैं इस तरह से लिखूंगा, ए माइनस बी यानी two point three minus zero point three और उसके बाद ये टोटल लिखूंगा यहाँ पे इसके ऊपर, तो ये टोटल ये टोटल खत्म होगा तो बचेगा सिर्फ हमारा क्या, यही तो बचेगा। ये बचेगा का मतलब इसको हम डायरेक्ट घटा सकते हैं, 2.3 में से 0.3 घटाएंगे तो डायरेक्ट 2.0 इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया, जो कि हम ऑप्शन डी को टिक कर सकते हैं। बहुत सिंपल सा है, यहाँ पे बस ध्यान रखना है कि क्या फार्मूला लगाया गया, फार्मूला को आप समझ लीजिएगा तो कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगा। ठीक उस तरह से अगर A cube plus B cube रहता तो वहाँ पे हम अलग कर लेते हैं ए प्लस बी और यहाँ पे क्या होता है A square minus A B plus B square, ये हो जाता है। बस दोनों फार्मूले को याद रखिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट देखिए क्या है कि चार के पावर ग्यारह गुने सात के पावर पाँच गुने ग्यारह के पावर तीन के अभाज्य गुणनखंडों की संख्या कितनी है। अभाज्य गुणनखंडों की संख्या कैसे तोड़ते हैं, चार के पावर ग्यारह, सात के पावर पाँच और फिर क्या है ग्यारह के पावर तीन, ठीक है, ये है अभाज्य गुणनखंडों की संख्या। चार को तोड़ सकते हैं, दो गुने दो के पावर ग्यारह हो गया, कोई प्रॉब्लम नहीं। सात को तो नहीं तोड़ सकते हैं, इसको छोड़ देते हैं। ग्यारह को भी नहीं तोड़ सकते हैं, ग्यारह को भी छोड़ देते हैं। अब यहाँ पे देखिए ग्यारह के नीचे दो है, यानी कि इसके पावर भी ग्यारह है, इसके पावर भी ग्यारह, इस तरह से हम देख रहे हैं, तो ग्यारह गुने दो कर लेंगे क्योंकि नीचे दो अंक होगा, एक और एक दो अंक हो रहा है, तो ग्यारह दूनी की बाईस डायरेक्ट इस तरह से, कुछ नहीं करना। अब अभाज्य गुणनखंडों की संख्या का मतलब कि पावर जो होता है उसी को जोड़ना होता है, तो टोटल हमारा पावर ग्यारह था लेकिन इसके नीचे दो अंक हो रहा है तो यानी कि ग्यारह दूनी की बाईस होगा। ठीक उसी तरह से अगर मान लेते हैं कि इस तरह से अगर रहता इस तरह से रहता और इसके पावर ग्यारह था तो कहने का मतलब ग्यारह तीन तैंतीस होता है, क्योंकि नीचे तीन अंक है तो ग्यारह जो है वो तीनों पर है, तीन के पावर ग्यारह है, दो के पावर ग्यारह है, तीन के पावर ग्यारह है, तो टोटल को जोड़ेंगे तो ग्यारह तीन तैंतीस होता। ठीक उस तरह से मैंने यहाँ पे लिखा बाईस, सात के पावर पाँच था तो सिर्फ पाँच हो गया और यहाँ पे तीन हो गया। अब इसको जोड़ लीजिए, बाईस पाँच सत्ताईस और तीन तीस, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया अभाज्य गुणनखंडों की संख्या तीस, जो कि ऑप्शन डी बिल्कुल सही है। ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं। उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को सब चीज़ क्लियरली समझ में आ रही है। बस इसी तरह से कॉन्सेप्ट को सीखिए और एग्जाम्स में जा करके सही आंसर टिक कीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन को ट्राई करते हैं। अब देखिए एक छोटा सा और भी नया क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा, 3.6 के पावर 8 दोनों पे बार लगा हुआ है। कैसे करते हैं? 3.68 दोनों पे बार है और माइनस में 2.79 दोनों पे बार लगा है। चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। पूछा रहा है कि इसकी वैल्यू क्या होगी, जो कि आंसर भी हमें बार में ही बताना है। चलिए इसको सॉल्व करते हैं, देखिए कैसे सॉल्व करना है। ध्यान से समझिएगा, मैंने आपको इससे पहले बता चुका हूँ, हमारे पेड क्लास में सब चीज़ पढ़ाया जा चुका है, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगी। जो, जो, जो लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं यहाँ पे प्रैक्टिस कर सकते हैं। देखिए इस तरह से क्वेश्चन जब आता है तो हम क्या करते हैं, टोटल को लिखिए तीन सौ अड़सठ और जिस पे बार नहीं लगा उसको आप घटा लीजिए, और नीचे जितने पे बार लगा होता है उतने पे हम क्या करते हैं, डबल जीरो लगाते हैं, सॉरी यानी कि डबल नाइन लगाते हैं। जितने पे बार लगा है उतना हम लोग नाइन लिखेंगे। ठीक उस तरह से क्या है, दो सौ उनासी लिख लेते हैं टोटल, और जितने पे पॉइंट्स के पहले जितने पे नहीं लगा उसको हम घटा लेंगे, नीचे हमारा 99 फिर से हो गया, कोई प्रॉब्लम नहीं। यहाँ पे घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, यहाँ पे कहेंगे आप तीन सौ पैंसठ और नीचे निन्यानवे, और फिर यहाँ पे क्या हो जाएगा दो सौ सतहत्तर और नीचे निन्यानवे। इसको घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, इसको घटाएंगे तो यानी आठ सात पंद्रह अठासी, ठीक है अठासी और नीचे हमारा निन्यानवे। अब यहाँ पे हम लोगों ने देखा था कि ऑप्शंस में आपके बार के रूप में ही दे रहा था, तो निन्यानवे का मतलब क्या कह सकते हैं, देखिए इसके पहले और भी कोई अंक नहीं है, यानी कि डबल एट होगा पॉइंट इसके पहले और दोन, दोनों पे बार लग जाएगा, क्योंकि 99 है तो यानी कि दोनों पे बार लगने का मतलब नीचे डबल नाइन है तो डेफिनेटली कि दोनों पे बार लगेगा। इस तरह से हमारा राइट आंसर हो गया आपका जीरो पॉइंट डबल एट पे बार। कहाँ पे ऑप्शंस मिल रहा है, ऑप्शंस हमारा जो कि सी बिल्कुल सही तरीके से मैच कर रहा है, राइट आंसर आपका हो गया सी। ठीक है, इसको मैंने बारीकी से समझा दिया इस टाइप के कॉन्सेप्ट को। चलिए अगला पॉइंट है कि 100 केजी चावल को अंशतः दस, दस प्रतिशत लाभ पर बेचा जाता है, बाकी को 20 प्रतिशत के लाभ पर बेचा जाता है। यदि कुल लाभ 12% इस बिक्री पर हुआ तो बताइए कि कितना चावल 20% के लाभ पर उसने बेचा। यहाँ पे हम लोग एलिगेशन मेथड को लगा सकते हैं, हाँ बिल्कुल लगा सकते हैं। मानते हैं कि पहला जो था 10% के लाभ पर बेचा गया, दूसरा हिस्सा 20% के लाभ पर बेचा गया, और दोनों को मिलाकर के कितना 12% है ना, हाँ 12% के लाभ पर बेचा गया। अब हम यहाँ पे एलिगेशन मेथड में क्या करते हैं, इन दोनों का डिफरेंसेस 20 12 का डिफरेंसेस 8 हो गया और इन दोनों का डिफरेंसेस 2 हो गया।
यानी ये दोनों रेशियो बना कितना का, चार रेशियो एक बना, ठीक है, चार रेशियो वन। क्वेश्चन में पूछा क्या जा रहा है कि 20% के लाभ पर, यानी कि 20% के लाभ पर ये वाला था, ये वाला का मतलब ये वाला है, तो इसको ऊपर रख लेते हैं। नीचे टोटल कितना हो गया, टोटल पाँच, और टोटल कितना केजी चावल था, तो 100 केजी चावल था। क्वेश्चंस में सबसे पहले मेंशन किया गया, तो बीस पच्चीस सौ यानी कि 20 केजी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया, ऑप्शन डी। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, बस आपको थोड़ा सा समझना है क्या क्वेश्चन क्या रहा है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि ए बी से चार गुना अधिक तेज काम करते हैं। ध्यान समझिएगा, ए जो है वो बी से चार गुना अधिक तेज काम करता है। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, देखिए ए मान लेते हैं एक और एक बी मान लेते हैं, ठीक है, दो लोग हैं। क्वेश्चन में कह रहा है कि ए बी से चार गुना अधिक तेज काम करता है, यानी हम ये मानते हैं कि अगर ये एक्स कर रहा होगा तो ये फोर एक्स कर रहा होगा, तभी तो इससे चार गुना अधिक काम अधिक जल्दी कर रहा है, ये चार दिन लगा रहा है तो हम ये मानते हैं कि ये एक्स दिन लगा रहा है, ठीक है, इस तरह से। तो आगे क्वेश्चन में कह रहा है कि इसलिए वो ए एक इसलिए वह एक काम को बी की तुलना में साठ दिन में कम करता है, यानी कि दोनों के डिफरेंसेस अगर देख लें कुछ इस तरह से तो कितना हो जाएगा साठ, यानी कि थ्री एक्स की वैल्यू कितना निकल जाएगा, यहाँ पे थ्री एक्स की वैल्यू साठ, तो एक्स की वैल्यू बीस। एक्स की वैल्यू बीस का मतलब ये हो गया कि ए जो है वो बीस दिन में कर रहा होगा तो बी जो है उसको अस्सी दिन में कर रहा होगा। दोनों का डिफरेंस देखिए कि साठ दिन कम कर रहा है, यही तो क्वेश्चन में कहा जा रहा था। अब हम यहाँ पे क्या करते हैं कि उनकी एफिशिएंसी निकाल लेते हैं और उसके बाद हम टोटल काम को निकाल लेंगे, ठीक है। अगर हम दोनों का एलसीएम देखें तो कितना होगा, दोनों का एलसीएम अगर हम देखें तो अस्सी हो जाएगा, इसकी एफिशिएंसी चार और इसकी एफिशिएंसी एक, कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए इसकी एफिशिएंसी चार है, इसकी एफिशिएंसी एक है, यानी कि वो एक दिन में चार काम करता है तो वो बी जो है वो अकेले एक काम करता है। अब हम यहाँ पे करते हैं क्या, टोटल हमें क्या निकालना है, दोनों यदि वे साथ काम करें तो कितने समय में पूरा कर सकते हैं। टोटल हमारा कितना समय हो गया, टोटल समय यानी टोटल यूनिट हमारे अस्सी कराना है, दोनों मिलकर के करेंगे, ए प्लस बी दोनों मिलकर के करेंगे तो अस्सी बटे चार और पाँच एफिशिएंसी के साथ करेंगे सोलह पच्चीस अस्सी, यानी कि राइट आंसर हो गया आपका सोलह, जो कि ऑप्शन सी बिल्कुल सही है, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि बात आपने समझा होगा। एक बार फिर से रिपीट कर लेते हैं। क्वेश्चंस में कह रहा था कि ए बी से चार गुना अधिक तेज काम करता है, यानी कि ए अगर एक्स दिन में करता है तो बी चार एक्स दिन में कर रहा है, ठीक है। तो अगर कह रहा था कि इसलिए वो क्या कर रहा है कि अपेक्षा वह बी की तुलना में साठ दिन कम लेता है, तो यानी कि दोनों का डिफरेंस हो गया साठ और एक्स की वैल्यू हो गई बीस। तो एक्स की वैल्यू बीस का मतलब कि एक्स बीस दिन में कर रहा है तो बी जो है वो अस्सी दिन में कर रहा है। दोनों का एलसीएम लेकर मैंने टोटल यूनिट निकाला कि टोटल काम कितना करना है, अस्सी यूनिट का काम करना है। इनकी एफिशिएंसी कितनी हो गई, ये चार यूनिट के साथ करेगा और ये एक यूनिट के साथ करेगा, दोनों को साथ में मिलकर कराया जा रहा है ए प्लस बी, तो टोटल यूनिट को हम लोग डिवाइड कर लिए इनकी एफिशिएंसी के साथ, टाइम निकल गया सोलह। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये कह रहा है, जो कि आज के इस वीडियो का आखिरी प्रश्न है, ध्यान से समझिएगा। 240 मीटर लंबी एक ट्रेन 10 सेकंड में 3 किलोमीटर प्रति घंटे की दर से विपरीत दिशा में चलने वाले एक आदमी को पार करती है, तो ट्रेन की गति क्या होगी? आपको पता है पिछली बार भी मेंस में क्वेश्चंस पूछे गए थे ट्रेन एंड जो कि ट्रेन से क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो मैंने ट्रेन से यहाँ पे क्वेश्चंस लिया। हर चैप्टर से मैं कोशिश करता हूँ कि आपको क्वेश्चंस करा दूँ जो एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो चलिए यहाँ पे देखिए ट्रेन से कैसे करते हैं। आपको मैं पहले ही बता चुका हूँ कि जब ट्रेन होती है किसी व्यक्ति को या फिर किसी पोल को या फिर किसी खंबे को पार करती है तो वो ट्रेन सिर्फ और सिर्फ खुद की लंबाई को पार करता है। इसमें हम लोग पोल की लंबाई, आदमी की लंबाई को नहीं जोड़ते हैं, ठीक है। अगर हम बात करते हैं किसी पुल को पार करता है या फिर किसी ब्रिज को पार करता है, किसी नदी को पार करता है, तो वहां पे ट्रेन की लंबाई के साथ साथ नदी की जो कुल लंबाई होती है, पुल की कुल लंबाई होती है, उनको भी जोड़ा जाता है, वो टोटल डिस्टेंस हो जाता है दोनों को मिला करके। तो फिलहाल यहाँ पे किसी आदमी को पार कर रहा है और भी विपरीत दिशा में पार किया जा रहा है, यानी ट्रेन इधर से चल रहा है तो आदमी इधर से जा रहा है। इस कंडीशन में जो होता है दोनों दोनों का चाल जो होता है, हम लोग सापेक्ष चाल जब निकालते हैं तो दोनों को ऐड करते हैं। अगर दोनों एक ही दिशा में जा रहे होते तो वहां पे जो सापेक्ष चाल निकालता है वो माइनस में हो जाता है, यानी कि दोनों के चालों को घटाया जाता है। ये बस ध्यान रखना है। क्वेश्चंस में क्या है कि 240 मीटर लंबी एक ट्रेन 10 सेकंड में 3 किलोमीटर प्रति घंटे की दर से विपरीत दिशा में चलने वाले एक आदमी को पार करती है, तो ट्रेन की गति क्या है, यानी हमें क्या निकालना है, ट्रेन की स्पीड निकालनी है। तो आपको पता है कि टाइम बराबर क्या होता है, समय बराबर दूरी बटे चाल, दूरी बटे चाल, ठीक है, दूरी बटे चाल मैंने लिखा। समय कितना लग रहा था, 10 सेकंड का समय लग रहा है। डिस्टेंस तो सिर्फ और सिर्फ एक ही होगा, 240 मीटर लंबी ट्रेन थी। स्पीड की बात करें तो मैंने यहाँ पे बताया कि दोनों की सापेक्ष चाल, अगर ट्रेन इधर से कितने की स्पीड से चल रही थी, ट्रेन की स्पीड हमें नहीं पता, तो ट्रेन की स्पीड मान लेते हैं एक्स किलोमीटर प्रति घंटा था, ठीक है। लेकिन जो आदमी था वो उसकी स्पीड पता था 3 किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है। तो दोनों को ऐड कर देंगे, यहाँ पे x प्लस तीन हो जाएगा। लेकिन ध्यान दीजिएगा ये x प्लस तीन क्या है, किलोमीटर प्रति घंटा में, और जो समय दिया गया था वो सेकंड में था, तो इसे हमें चेंज करना पड़ेगा। पाँच बटे अठारह से मैं गुना करूंगा, अठारह को मैं ऊपर भेज देता हूँ। आपको पता है ना कि किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर प्रति सेकंड में चेंज करने के लिए पाँच बटे अठारह से हमें गुना करना पड़ता है, तो ये ध्यान रखना है। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे इसको मैं कटाता हूँ तो अड़तालीस पच्चीस दो सौ चालीस आपको पता होगा, कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ पे करते हैं कि हमें स्पीड निकालना था तो एक्स प्लस तीन कर लेते हैं और इस दस को इस नीचे लाते हैं, अड़तालीस गुने अट्ठारह बटे दस, ठीक है, इतना हो जाएगा। अब इन दोनों के गुना कर लेते हैं, इन दोनों का गुना कितना हो जाएगा, इन दोनों का गुना ऑप्शंस में देख लेते हैं। बिल्कुल सही ऑप्शंस में अगर हम देखें तो पॉइंट वाला ही होगा क्योंकि टोटल तो कटेगा नहीं, पॉइंट वाला। चलो देखते हैं, आठ एटी चौंसठ तो आठ सौ चौंसठ, ठीक है, आठ सौ चौंसठ और नीचे हमारा हो जाता है दस। यहाँ पे करेंगे तो कितना, छियासी दशमलव चार, छियासी दशमलव चार। अब यहाँ पे x प्लस तीन बराबर कितना हो गया, छियासी दशमलव चार। लेकिन तीन को उधर घटाने का मतलब क्या हुआ कि पॉइंट, यहाँ पे देखिए तीन का घटाने का मतलब कि तीन पॉइंट जीरो घटेगा। तीन पॉइंट जीरो का मतलब हम इस तरह से कह सकते हैं कि छियासी दशमलव चार माइनस तीन पॉइंट जीरो, तो ये घटेगा तो x बराबर वैल्यू कितना निकलेगा, तिरासी दशमलव चार। ये क्या है, स्पीड निकला किसका, ट्रेन का निकला स्पीड किलोमीटर प्रति घंटा में, ठीक है, किलोमीटर प्रति घंटा। राइट आंसर हो गया आपका ऑप्शन डी, ठीक है फ्रेंड्स। तो उम्मीद करते हैं कि ट्रेन से संबंधित भी क्वेश्चंस आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि अगर हम इन सभी टॉपिक्स को, जो भी मैंने आज को यहाँ पे टॉपिक करा है, इन सभी टॉपिक्स मैं ऑलरेडी अपने पेड क्लासेस में करा चुका हूँ। जो लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं वो अच्छे तरीके से अपनी प्रिपरेशन मैथ्स की कर रहे हैं।
अगर आप जुड़ना चाहते हैं तो जुड़ सकते हैं। आज ही इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, आप वहां से जाकर के मैथ्स कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से हम बीच बीच में आपको क्लास लेते रहेंगे, प्रैक्टिस आपका होता रहेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप हमारे साथ पढ़ते रहिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.